Hey guys, welcome to the study with Mayank. मैं हूं आपका मयंक और आज ला रहा हूं मैं आपके लिए भारतीय अर्थव्यवस्था, जो कि Ramesh Singh जी के द्वारा लिखी हुई पुस्तक है। आज इसी क्रम में आपका यहाँ पर अध्याय बीसवां है। यहाँ पर हम भारत में मानव विकास इसके बारे में पढ़ेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो, देखते हैं हमें क्या क्या डिस्कस करना है। यहाँ पर सबसे पहले यहाँ पर स्टार्टिंग होती है परिचय से कि हमें मानव विकास की जो धारणा है या मानव विकास का जो कॉन्सेप्ट है वो निकल कर क्यों आया है। यानी हम तो शुरुआत में जो है हमारा केवल आर्थिक विकास तक ही केवल महत्व था, हमने केवल और केवल आर्थिक विकास पर ही फोकस रखा है, लेकिन बाद में ऐसा क्या हुआ है कि हमें मानव विकास पर ही फोकस करना पड़ा है। शुरुआत में जैसा कि आप लोग जानते हैं, दुनिया भर की जितनी भी अर्थव्यवस्थाएं हैं केवल और केवल अपने आर्थिक विकास की ओर, आर्थिक विकास को प्राप्त करने की दौड़ दौड़ में आगे बढ़ी हैं। उन्होंने ये उसका आकलन बिल्कुल भी नहीं किया है कि आर्थिक विकास का जो सकारात्मक प्रभाव है या नकारात्मक प्रभाव है वो हमारे देश की जनता पर क्या पड़ रहा है। उन्होंने इस बात की बिल्कुल भी चिंता नहीं की है। परिणाम ये हुआ है जो पूंजीवादी अर्थव्यवस्थाएं हुई हैं, आप अमेरिका का अध्ययन कर लें या फिर यूरोप का अध्ययन कर लें, तो वहाँ पर जो धनी व्यक्ति थे वो और ज़्यादा धनी हो गए, वहीं जो गरीब व्यक्ति थे वो और ज़्यादा गरीब हो गए। यहाँ तक कि वहाँ पर जो जितनी अर्थव्यवस्थाएं जो विकसित हुई थी पूंजीवाद के दम पर, जितनी अर्थव्यवस्थाओं का विकास हुआ था, पैसा उनके पास भले ही बहुत ज़्यादा हो, संसाधन भले ही उनके पास बहुत ज़्यादा हो, लेकिन वहाँ पर भी लोग सुखी नहीं थे। वहाँ पर भी लोग जो थे आराम से अपना जीवन गुजर बसर नहीं कर रहे थे। वहाँ पर भी लोग दुश्चिंता, ड्रग्स वगैरह के एडिक्ट, एडिक्ट और तमाम तरह की जो चिंताओं से वो घिरे हुए थे। तो बाद में आते आते साठ के दशक के बाद ये विचार निकल कर आया है कि इस तरह के आर्थिक विकास को हम अपने मानवीय विकास से ना जोड़ें, मानवीय विकास के कुछ और पहलू भी हैं जिसके अकॉर्डिंग हम मानवीय विकास को यहाँ पर परिकल्पित करें, मानवीय विकास को हम यहाँ पर उसका आकलन करें कि वास्तव में कि आर्थिक विकास का सकारात्मक कितना प्रभाव पड़ा है हमारे मानव विकास पर, ये भी हमें जानना बड़ा आवश्यक है। यानी केवल आर्थिक विकास हो जाना ही हमारे लिए पर्याप्त नहीं है, हमें ये भी देखना चाहिए कि उससे हमारे मानवीय जीवन पर क्या क्या परिवर्तन आया है, क्या क्या सकारात्मक प्रभाव पड़े हैं, वो भी हमें यहाँ पर उसका अध्ययन करना होगा। तो ऐसे करते करते देखिए इसके बारे में वैसे तो हम जो आपकी ज्योग्राफी वाली किताब है NCERT class twelfth की, वहाँ पर भी हमने डिटेल में डिस्कस किया है, क्योंकि विकास का चैप्टर लगभग सभी में आ जाता है आपका, यानी इकोनॉमी में भी आ जाता है आपका, ज्योग्राफी में भी आपको पढ़ने को मिलेगा, करंट में भी आपको पढ़ने को मिलेगा, तो ये सब बातें आप जानते हैं अच्छे से। तो शुरुआत में तो आप जानेंगे ही कि शुरुआत में आर्थिक वृद्धि, यानी आज तक भी, आज भी अर्थव्यवस्थाएं ज़्यादातर क्या करती हैं, आर्थिक वृद्धि को ही अपने प्राथमिकता में रखती हैं। लेकिन अब समय के साथ साथ अवधारणाएं बदल रही हैं, समय के साथ साथ समय की मांग बदल रही है। समय की मांग ये कहती है केवल आर्थिक वृद्धि ही हमारा लक्ष्य नहीं होना चाहिए, बल्कि लोगों के जीवन स्तर में ही सुधार आना ये हमारा प्राथमिक लक्ष्य होना चाहिए। तो अब कल्याणकारी अर्थशास्त्र का जो उदय हुआ है, तो कल्याणकारी अर्थशास्त्र की बढ़ती स्वीकार्यता के पश्चात जीवन स्तर विकासात्मक उपलब्धियों को मापने का सबसे लोकप्रिय पैमाना बन गया। यानी खास करके जो आपकी जीवन स्तर है, यानी आप किस जीवन स्तर पर जीवन यापन कर रहे हैं, तो वो यहाँ पर विकासात्मक उपलब्धियों को मापने का सबसे लोकप्रिय पैमाना बन गया। यानी हमारे लिए जरूरी ये नहीं है कि जीडीपी हमारी टेन परसेंट या जीडीपी हमारी इतनी ग्रो कर रही है, ये जरूरी नहीं है।
हमारे लिए ज़रूरी ये है कि हमारे देश में रहने वाले हर नागरिक को भोजन मिल पा रहा है या नहीं मिल पा रहा है, रोजगार मिल पा रहा है या नहीं मिल पा रहा है, क्या वो वास्तव में प्रसन्न है यहाँ की व्यवस्थाओं से या नहीं है, ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये हमारे लिए मजबूत, ये हमारे लिए बहुत बड़ी बात नहीं कि जीडीपी के लिहाज से हम जो है दुनिया में पहले स्थान पर पहुँच गए, दूसरे स्थान पर पहुँच गए, ये इंपॉर्टेंट नहीं है। इंपॉर्टेंट ये है कि हमारे देश में जो भी रहने वाले नागरिक हैं उनको बुनियादी सुविधाएँ उपलब्ध हैं या नहीं है, उनके जीवन स्तर में सुधार आया है या नहीं आया है। तो हाल के समय में विकास को आगे बढ़ाने में लोगों की प्रवृत्तिमूलक तथा व्यवहारमूलक आयामों की भूमिका को भी अब स्वीकार किया गया है। पुनः विभिन्न राष्ट्रों के बीच अपने नागरिकों को प्रसन्नता तथा जीवन संतुष्टि प्रदान करने के प्रति भी अब स्वीकार्यता बनी है। खास करके भारत में भी इस विचार को, इस उक्ति को अपनाया गया है और हमने वृद्धि और विकास को जो है सीमांत यानी जो बिल्कुल हाशिए पर थे या वंचित वर्ग थे, जैसे अनुसूचित जाति, जनजाति, अति पिछड़ा वर्ग या अल्पसंख्यक हों या महिला हों, इन तक पहुंचाने का जो हमने लक्ष्य रखा है, यानी हमने अपने यहाँ जो भी ग्रोथ का कॉन्सेप्ट अपनाया है वो समावेशी वृद्धि वाला कॉन्सेप्ट अपनाया है। यानी समावेश का मतलब क्या है कि हर वर्ग का हमारे आर्थिक विकास में यहाँ पर समावेश हो सके। ऐसा ना हो कि केवल और केवल कोई जो हमारे धनी समुदाय के लोग हैं वही हमारी आर्थिक प्रक्रियाओं में भाग लें, ऐसा बिल्कुल भी ना हो। यानी हर वर्ग हमारे यहाँ जीरो से लेकर अपर तक जो भी वर्ग आ रहा है हमारे यहाँ, वो सभी वर्ग इसमें विकास के कार्यों में सहभागिता निभाएं। तो इसको ही हम समावेशी वृद्धि का नाम देते हैं। तो हम यहाँ पर समावेशी वृद्धि की औपचारिक नीति हमारी अपनाई हुई है। भारत सरकार सामाजिक क्षेत्र के विकास को लेकर सचेत रही है। इसके अंतर्गत स्वास्थ्य, शिक्षा, आश्रय, सामाजिक कल्याण, सामाजिक सुरक्षा आदि यहाँ पर समाहित किया गया है। यानी हम हम सब लोग ये बात पढ़ चुके हैं। अगर अपने यहाँ की जनसंख्या को एक उच्च मानव संसाधन में हमें तब्दील करना है तो हमें क्या देना पड़ेगा, उसे बेहतर स्वास्थ्य सेवाएं प्रोवाइड करवानी पड़ेंगी, शिक्षा प्रोवाइड करवानी पड़ेंगी, तभी तो हम उसे उच्च कौशल देकर उसको जो है अच्छे खासे मानव संसाधन में तब्दील कर पाएंगे। और कहीं ना कहीं जब वो व्यक्ति मानव संसाधन में तब्दील हो जाएगा तो वो हमारे देश के आर्थिक विकास को अपने आप ऊंचाइयों तक ले जाएगा, बुलंदी तक ले जाएगा। साल 2020 तक भारत को आबादी के लिहाज से दुनिया के सबसे युवा राष्ट्र के रूप में देखा गया है। यानी हमारे यहाँ ये देखा गया है कि हमारे यहाँ जो युवा जनसंख्या है यानी यूथ, उसकी संख्या ज़्यादा है। लेकिन समस्या वही है कि युवा होने से मतलब नहीं है। समस्या ये है अगर युवाओं को एक सकारात्मक दिशा मिल जाए, युवाओं को एक अच्छा खासा गाइडेंस मिल जाए या अच्छा खासा अवसर मिल जाए, तो ये युवा हमारे देश का बहुत ज़्यादा विकास भी कर सकते हैं, हमारे देश को ऊंचाइयों तक ले जा सकते हैं। और वहीं ये युवा वास्तव में अगर किसी नकारात्मक प्रवृत्ति की ओर मुड़ गया या फिर किसी आ, कह सकते हैं इसका जो नेतृत्व है वो गलत गलत तरीके से मोड़ दिया गया या गलत हाथों में चला गया, तो यकीन मानिए ये हमारे लिए एक तबाही भी ला सकते हैं। तो यहाँ पर दोनों ही चीज़ें हैं, यानी कि ये जरूरी नहीं है कि युवा हैं हमारे राष्ट्र में तो हमारा राष्ट्र तरक्की करेगा। डिपेंड ये करता है कि अगर इन्हें हम अच्छी दिशा दे दें, अच्छा गाइडेंस दे दें, यहाँ पर अच्छी यहाँ पर हम कह सकते हैं प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करवा दें, तो हमारे लिए सकारात्मक पहलू बन सकता है, वरना यही लोग हमारे लिए नकारात्मक पहलू भी बन सकते हैं। तो युवा लोगों को स्वस्थ, सुशिक्षित और पर्याप्त कौशलयुक्त बनाने की ज़रूरत है ताकि ये देश की अर्थव्यवस्था में अपना अधिकतम योगदान दें। ये बात यहाँ पर रखी गई है।
आर्थिक सर्वेक्षण 2015-16 जो कह रहा है, इसके अनुसार साल उन्नीस सौ इक्यानवे से 2013 के दौरान भारत की आर्थिक रूप से सक्रिय आबादी, देखिए यहाँ पर मैंने आपसे बार बार कहना हूँ, आर्थिक रूप से सक्रिय आबादी का जो पैमाना है वो वैसे 25 से उनसठ माना है, यानी आर्थिक सर्वेक्षण में पच्चीस पच्चीस से उनसठ तक आपकी ऐसी आबादी को हमने यहाँ पर आर्थिक रूप से सक्रिय आबादी माना है। हमने ये माना है कि 25 साल के बाद कोई व्यक्ति नौकरी करना स्टार्ट करता है, उनसठ साल तक करता है। तो यही हमने बताया है कि ये इसकी मात्रा में बढ़ोतरी हुई है, यानी उन्नीस सौ इक्यानवे में यहाँ पर सत्तावन दशमलव सात प्रतिशत थी, अब हमारे यहाँ तिरसठ दशमलव तीन प्रतिशत ये हो गई है। तो ये बात यहाँ पर बताई गई है, यानी कि हमारे लिए जो भी इसकी नई नई चुनौतियां हैं इनसे हमें निपटना है और इस युवा कौशल का एक सही जगह पर इस्तेमाल करना है, तभी हमारा आर्थिक विकास भी जो है बढ़ पाएगा। बात करते हैं मानव विकास की, यानी ह्यूमन डेवलपमेंट। देखिए ह्यूमन डेवलपमेंट के बारे में मैं आपको यहाँ पहले से ही आपको आगाह कर देता हूँ, पहले से ही मैं अलर्ट कर देता हूँ। ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट हर साल आती है, यानी एच डी आई की जो आपका यू एन डी पी है हर साल रिपोर्ट जारी करता है और ये हर साल इंडेक्स आता है, तो इंडेक्स के जो आंकड़े होते हैं हर साल बदलते रहते हैं। यहाँ पर हमने 2020 के अभी आंकड़े उठाए हैं, हो सकता है 2021 के एंड में आप ये वीडियो देखें, 2022 के एंड में आप वीडियो देखें, तो वहाँ पर आपको करना क्या है, जो ये कुछ पॉइंट हैं जैसे कौन सी रैंक मिली है ये सब चेंज कर देना है, बाद बाकी कंटेंट वही रहेगा कि कौन कौन से मानकों पर इसका अध्ययन किया जाता है, वही सब कंटेंट बाद बाकी रहेगा। बस आपको थोड़ी सी यहाँ पर मॉडिफिकेशन कर देना है, थोड़े से आंकड़े आपको जो, जो है गूगल वगैरह से या फिर आप अन्य जो करंट अफेयर्स के सोर्स है वहाँ से आप तैयार कर लेना, बाद बाकी जो कॉन्सेप्ट है वो सेम टू सेम यही रहेगा। तो यहाँ पर आपका जो मानव विकास को मापने का सबसे पहला काम आपका यूएनडीपी के द्वारा जो ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट जो जारी की जाती है इसके द्वारा किया गया। तो ये संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम द्वारा जारी मानव विकास रिपोर्ट 2020 के अनुसार मानव विकास सूचकांक यानी ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स जो जारी किया जाता है, इसमें भारत का स्थान अब एक सौ इकतीसवें स्थान पर भारत पहुंच गया है। यानी कि भारत सन 2019 में, 2019 की अर्थव्यवस्था उठाकर देखें तब भारत को एक सौ उनतीसवां स्थान मिला था, लेकिन पुनः भारत क्या है पीछे की तरफ लौट गया है। यानी अब 2020 में भारत की रैंकिंग कितनी है, एक सौ इकतीसवें स्थान पर भारत ये पहुंच गया है। वर्ष 2020 की ये रिपोर्ट जो है ये कितने देशों के मध्य की गई है, एक सौ नवासी देशों को उनके मानव विकास सूचकांक की स्थिति के आधार पर यहाँ पर रैंकिंग प्रदान की गई है। जो ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट है 2020 में, इसमें पृथ्वी पर दबाव समायोजित मानव विकास सूचकांक को पेश किया गया है। यानी यहाँ पर देखा गया है कि पृथ्वी पर मौजूद जो जितने रिसोर्सेस हैं उन पर मानवों का कितना दबाव है। यानी कि यहाँ पर यह देश के प्रति व्यक्ति कार्बन डाइऑक्साइड उत्सर्जन और सामग्री के पदचिन्ह फुटप्रिंट द्वारा मानक मानव विकास सूचकांक यानी ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स को समायोजित करता है। यानी अब इस बार वाला जो 2020 वाला जो आपका ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स तैयार किया गया है, इसमें यह भी देखा गया है कि हमारे पास कितने संसाधन, किसी देश में कितने संसाधन मौजूद हैं और वहां पर मौजूद जो व्यक्ति हैं वो कितना प्रति व्यक्ति कार्बन डाइऑक्साइड उत्सर्जन कर रहा है, ये भी यहाँ पर इसमें समायोजित किया गया है। इस आधार पर भी यहाँ पर ये आंकड़े तैयार किए गए हैं। ये बात पहली बार इसमें समायोजित की गई है।
देखिए यहाँ पर ये सूचकांक जो तैयार किया जाता है ये मूलतः ये जो सूचकांक यानी लगातार ये यहाँ पर तीन जो पैरामीटर्स हैं, तीन मापदंड हैं जिनके आधार पर ये सूचकांक तैयार किया जाता है। सबसे पहले जीवन स्तर, लाइफ स्टाइल जो है आपकी, लाइफ स्टाइल का जो आकलन होता है वो देशों की जो क्रय शक्ति तुल्यता है, ठीक है, परचेजिंग पावर पैरिटी जिसे हम बोलते हैं, इसके आधार पर प्रति व्यक्ति आय से किया जाता है। प्रति व्यक्ति आय को हमने यहाँ पर सुगमता के लिए हमने डॉलर मान के चला है, यानी हम यूनिवर्सल रूप से डॉलर के रूप में यहाँ पर माप के चलते हैं। स्वास्थ्य है, स्वास्थ्य को हम कैसे मापते हैं, इसका निर्णय हम जन्म के समय जो आकलित जीवन प्रत्याशा से किया जाता है कि जन्म के समय जो बच्चा जन्म ले रहा है वो जीवित रह पा रहा है या नहीं रह पा रहा है। ज्ञान की प्राप्ति को हम यहाँ पर स्कूल में कितने साल हमने स्कूल में बिताए हैं इस आधार पर मापते हैं। तो तीनों मापदंडों का जो स्कोर होता है, देखिए यहाँ पर आपको पता होना चाहिए जीरो से एक के बीच यहाँ पर इन्हें अंक दिए जाते हैं, जीरो से एक के बीच यहाँ पर यानी दशमलव दशमलव में ही इनकी रैंकिंग होती है। तो ऐसे करके आप समझ सकते हैं यहाँ पे जीरो से एक के बीच में बाद में इनका एक एग्रीगेट निकाल कर, यानी कि इनको इन तीनों को जो एवरेज इनका निकाल कर उसके आधार पर रैंक प्रदान की जाती है, कौन सी रैंक में इन्हें रखे गए हैं ये। इसके अलावा ये जो आपका सूचकांक है, यहाँ पर ये अन्य सूचकांक जो इस रिपोर्ट का ही भाग है, यानी कुछ और सूचकांक भी हैं जो इस रिपोर्ट से जुड़े हुए हैं, ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट से जुड़े हुए हैं। कौन कौन से हैं? असमानता समायोजित मानव विकास सूचकांक यानी inequality adjusted human development index IHDI, ये भी जारी है, इस, इस रिपोर्ट से संबद्ध है। लैंगिक विकास सूचकांक यानी कि जो आपका जेंडर डेवलपमेंट इंडेक्स है वो भी इस रिपोर्ट से संबद्ध है। लैंगिक असमानता सूचकांक यानी जेंडर इनइक्वालिटी इंडेक्स वो भी इस रिपोर्ट से संबद्ध है। बहुआयामी गरीबी सूचकांक यानी कि जो आपका जो बहुआयामी गरीबी सूचकांक है आपका, यानी मल्टी पॉवर्टी इंडेक्स जो है, तो वो भी इसमें यहाँ पर समाहित है। संपूर्ण प्रदर्शन वर्ष 2019 के लिए जो एचडीआई है हमारा वो बताया गया है। देखिए ध्यान देने वाली बात ये होती है कि जब ये लिखा होता है कि मानव विकास रिपोर्ट सन 2020, तो इसका मतलब ये होता है कि उससे एक साल पीछे के आंकड़े हैं और एक साल पीछे के यहाँ पर आंकड़े रखे गए हैं। तो यहाँ बताया गया है कि 2019 के लिए एचडीआई कितना है हमारा, दशमलव छः चार पाँच है, जो देश को मध्यम मानव विकास श्रेणी में और एक सौ नवासी देशों में हमें एक सौ इकतीसवां स्थान पर यह रखता है। बात करें 1990 से लेकर 2019 के मध्य जो हमारा भारत का ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स मान है वो, यानी कि हम जब हमारा 1990 में जब हमारा सर्वे हुआ था तब हमारा जो ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स मान निकल कर आ रहा था तब आ रहा था दशमलव चार दो नौ, अब ये वर्तमान में दशमलव छः चार पाँच हो गया है, यानी कि यहाँ पर लगभग पचास दशमलव तीन फीसद की इसमें बढ़ोतरी देखी गई है। लंबा और स्वस्थ जीवन अगर हम बात करें तो 2019 में भारत में जन्म के समय जो जीवन प्रत्याशा है वो ध्यान देने की वाली बात है इस रिपोर्ट के अनुसार, ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट 2020 के अनुसार वो कितनी है, उनहत्तर दशमलव सात वर्ष है। यानी आप समझ सकते हैं पहले जो हमारी जीवन प्रत्याशा थी लगभग सड़सठ दशमलव पाँच वर्ष थी, लेकिन अब जो हमारी 2020 की रिपोर्ट आई है तो इसमें ये बात बताई गई है कि अब हमारी जीवन प्रत्याशा बढ़ गई है। बढ़ने का रीजन ही यही है, जो बेटर मेडिकल फैसिलिटी वगैरह होती है, सरकार तमाम तरह की जो योजनाएं चलाती हैं, इनके जरिए जो कहीं ना कहीं स्वास्थ्य में सुधार आ रहा है। तो यहाँ पर ये अब कितनी हो गई है हमारे भारत में, उनहत्तर दशमलव सात वर्ष, यानी औसत रूप से भारत में रहने वाला कोई व्यक्ति उनहत्तर दशमलव सात साल जीवित रहता है। वहीं दक्षिण एशियाई औसत कितना है, उनहत्तर दशमलव नौ वर्षों की तुलना में थोड़ा कम है, नहीं दक्षिण एशियाई से हम कंपेयर करें थोड़ा हमारे यहाँ कम पड़ रहा है। वर्ष 1990 और 2019 के मध्य भारत में जन्म के समय जीवन प्रत्याशा में लगभग ग्यारह दशमलव आठ वर्ष की वृद्धि हुई है। यानी आप समझ सकते हैं जब उस समय उन्नीस सौ नब्बे में हमारा एच डी आई जारी किया गया था स्वास्थ्य के ऊपर, तो उस समय लगभग हमारी जो वैल्यू रहती थी वो सत्तावन साल के करीब थी, यानी एवरेज जीवन प्रत्याशा हमारे सत्तावन या अट्ठावन के करीब थी, लेकिन अब हम देखेंगे तो हमारे यहाँ काफ़ी वृद्धि हुई है। ज्ञान तक पहुंच में बात करें तो भारत में स्कूली शिक्षा के लिए प्रत्याशित वर्ष कितने हैं, बारह दशमलव दो वर्ष हैं, यानी हमारे यहाँ कोई बच्चा औसत रूप से बारह साल जो है अपना जो अध्ययन करता है, बारह साल विद्यालय में बिताता है, विभिन्न विभिन्न विद्यालय विद्यालयों में बिताता है, तो ये बात बताई गई है। वहीं बांग्लादेश में कोई बच्चा ग्यारह दशमलव दो साल विद्यालय में जीवन में बिताता है। पाकिस्तान में लगभग आठ दशमलव तीन वर्ष, यानी बहुत कम है पाकिस्तान में, हमारे यहाँ फिर भी सही है। वैसे अमेरिका वगैरह के संदर्भ में जो है सोलह या सत्रह साल रखा गया है, ठीक है, सोलह से सत्रह साल कोई बच्चा जो अपने पूरा स्कूली से लेकर स्कूल से लेकर एकेडमिक तक का पूरा समय वहाँ पे ऐड किया जाता है। वर्ष दो हज़ार सॉरी वर्ष उन्नीस सौ नब्बे और दो हज़ार उन्नीस के बीच स्कूली शिक्षा के प्रत्याशित औसत वर्षों में साढ़े तीन वर्ष की यहाँ पे वृद्धि हुई है और स्कूली शिक्षा के प्रत्याशित अनुमानित वर्षों में साढ़े चार वर्ष की वृद्धि हुई है। यानी अगर हम देखें यहाँ पर उन्नीस सौ नब्बे से लेकर अब तक का आंकड़ा उठाकर देखें तो हमारी जो प्रत्याशित औसत वर्ष हैं इनमें हमारी कितनी वृद्धि हुई है, लगभग साढ़े तीन वर्षों की हुई है। वहीं जो अनुमानित वर्ष है, यानी स्कूली शिक्षा में कोई बच्चा कितने साल यहाँ पे एक्सपेंड अपने बिताता है, तो उसमें बताया गया साढ़े चार वर्ष की यहाँ पर वृद्धि देखने को मिलती है। लैंगिक असमानता सूचकांक जो कि इसी ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट से जुड़ा हुआ है, यानी जेंडर इनइक्वालिटी इंडेक्स जो है आपका है जी आई आई, ये भी तीन आयामों में महिलाओं और पुरुषों के बीच उपलब्धियों में असमानता को दर्शाने वाली एक समग्र माप है। यहाँ पर प्रजनन स्वास्थ्य इसमें आ जाता है, महिला सशक्तिकरण आ जाता है, श्रम बाजार आ जाता है, तो इन तीनों को मिलाकर ये जारी किया जाता है। जेंडर इनइक्वालिटी जो इंडेक्स है इसमें भारत जो है एक सौ तेईसवें स्थान पर रहा है, यानी एक सौ बासठ देशों के बीच ये सर्वे किया गया तो उसमें ये एक सौ तेईसवें स्थान पर रहा। अगर हम बात करें तो पिछले सॉरी पिछले साल ये जो भारत था वो एक सौ बाईसवें स्थान पर था, यानी अभी भी एक सौ बासठ देशों के बीच ही सर्वे किया गया है, लेकिन तब अब ये पहुंच गया है, एक, एक स्थान खिसक कर पीछे पहुंच गया है, लेकिन दो हज़ार उन्नीस में जो किया गया था सर्वे उसमें ये एक सौ बाईसवें स्थान पर था। बहुआयामी गरीबी सूचकांक यानी मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी इंडेक्स जो है एम पी आई है, तो एम पी आई में कौन कौन से आयाम शामिल हैं? एम पी आई में यहाँ पर वे आयाम शामिल हैं जिनका सामना विकासशील देशों के लोग अपने स्वास्थ्य, शिक्षा और जीवन स्तर में करते हैं। भारत के एम पी आई अनुमान के लिए सार्वजनिक रूप से उपलब्ध सबसे हालिया सर्वेक्षण जो है कौन सा है, दो हज़ार पंद्रह सोलह का, यानी अभी इसका नवीनतम कोई आंकड़ा नहीं आया है, यहाँ पर अभी भी पुराना वाला जो आंकड़ा है वो जारी किया जा रहा है। भारत में बताया गया है कि भारत में लगभग सत्ताईस दशमलव नौ फीसद जनसंख्या जो है, यानी लगभग तीन लाख सतहत्तर हज़ार चार सौ बानवे हजार लोग जो हैं ये बहुआयामी गरीबी से ग्रसित हैं। बहुआयामी का गरीबी का मतलब क्या है, यानी कि आपने देखा होगा कि वो लोग शिक्षा प्राप्त करने में असमर्थ हैं, स्वास्थ्य सेवाओं को ग्रहण करने में असमर्थ हैं, भोजन को ग्रहण करने में असमर्थ अर्थ में, या फिर और जो बुनियादी आवश्यकताएं होती है उनको भी उनको जो है पाने में असमर्थ हैं, तो ये बहुआयामी गरीबी बोली जाती है। यानी इसमें बहुत सारे आयाम हैं, यानी कोई व्यक्ति केवल केवल पैसों से ही गरीब नहीं है, वो स्वास्थ्य सेवाओं के लिए भी गरीब है, उसके पास संसाधन नहीं है, स्कूल भी नहीं जा पा रहा है, खाना भी नहीं खरीद पा रहा है, घर भी नहीं है उसके पास, पीने के लिए पानी भी नहीं है, तो बहुआयामी गरीबी के तहत वो देखा जाता है। तो यहाँ पर वही बात बताई गई है। जबकि इसके अतिरिक्त उन्नीस दशमलव तीन प्रतिशत जनसंख्या कितनी, यानी लगभग दो लाख साठ हज़ार पाँच सौ छियानवे हज़ार लोग जो हैं इनको बहुआयामी गरीबी के तहत सुभेद्य के रूप में वर्गीकृत किया गया है, यानी माना गया गया है कि इनकी स्थिति जो है कुछ सालों में सामान्य हो सकती है। यहाँ पर अब आपकी अगली हेडिंग आती है कोविड नाइन्टीन का मानव विकास पर प्रभाव। देखिए ये जो इस तरह के जो टॉपिक हैं ये आपके मेंस एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यहाँ पर आपको कुछ कुछ जो है की पॉइंट्स यहाँ से देखने को मिल जाती हैं कि किस तरह से हमें अगर मान लीजिए ऐसा प्रश्न पूछा जाता है हमारे मेंस के पेपर में तो हम उसे कैसे लिखेंगे, यहाँ से आपको वो पॉइंट्स मिल जाएंगे। तो ये आपका जो बीसवां चैप्टर है उसके बाद इक्कीसवां चैप्टर तो पूरी पूरी तरह से मेंस के लिए डेडिकेटेड है। वैसे तो मैं उसे छुड़वा देता, लेकिन वहाँ पर जो भी कॉन्सेप्ट हैं वो आने वाले समय में आपके यूपीएससी मेंस पेपरों में पूछे गए कॉन्सेप्ट हैं, तो इसलिए मैं वो वाला भी कवर करवाऊंगा। तो यहाँ पर आप लोग इसे ध्यान से देखें। तो देखिए कोविड नाइन्टीन में आप ये जानते ही हैं कि जो भी हमारा आर्थिक हो या सामाजिक परिदृश्य हो उसमें परिवर्तन आया है, हमारे संबंधों में भी परिवर्तन आया है। तो यहाँ पर यूएनडीपी के अनुसार कोविड नाइन्टीन महामारी के कारण मानव विकास रिपोर्ट दो हज़ार बीस में वैश्विक मानव विकास के विनाश की संभावना है, क्योंकि मानव विकास सूचकांक के तीनों ही कारकों आय, शिक्षा और स्वास्थ्य पर इसका गहरा दुष्प्रभाव पड़ा है। यानी ये बात जानते हैं कोविड के दौरान एक तो इनकम, सोर्स ऑफ इनकम बंद हो गए, बच्चों की शिक्षा अवरुद्ध हुई, स्वास्थ्य सेवाएं नहीं मिल पाई, यानी हॉस्पिटल जो थे बिल्कुल फुल थे, हॉस्पिटलों में एडमिट ही नहीं कर रहे थे, तो बहुत ये सारी दिक्कतों का सामना हमने झेलना पड़ा है। तो यकीन मानिए इससे कहीं ना कहीं हमारे मानवीय विकास पर प्रभाव तो पड़ा है। जून दो हज़ार बीस में जारी अपने विचार में यूनाइटेड नेशन एजेंसी ने मानव विकास से संबद्ध निम्न तथ्यों की यहाँ पर घोषणा की। बताया मानव विकास से संबंधित क्या क्या तथ्य बताए। यहाँ पर बात रखी गई कि विद्यालयों के बंद होने से जो छात्र स्कूलों के बाहर हैं और इंटरनेट तक उनकी पहुंच नहीं होने की वजह से वैश्विक स्तर पर लगभग साठ फीसद छात्रों को यहाँ पर शिक्षा बाधित हुई है। यानी आप लोग जानते हैं हमारे विकासशील देशों में, यानी भारत जैसे विकासशील देशों में आज भी इंटरनेट हर किसी को उपलब्ध नहीं है, और इंटरनेट उपलब्ध भी है तो घर में इतने ज़्यादा फ़ोन नहीं है, यानी गैजेट्स नहीं है कि सभी लोग उसका इस्तेमाल कर पाएँ, तो आप समझ सकते हैं। तो दुनिया भर में आकलन ये किया गया तो यूएन के द्वारा, इसमें यह पाया गया कि लगभग इंटरनेट तक पहुंच ना हो पाने की वजह से आपकी जो कोविड नाइन्टीन के दौरान साठ फीसद बच्चों की शिक्षा जो है बाधित हुई है, इन्हें किसी, किसी भी रूप में कोई कंटेंट या मटेरियल शिक्षा से संबंधित देखने को नहीं मिल पाया है। वहीं बात करते हैं प्राथमिक विद्यालयों के स्तर पर, जहां उच्च मानव विकास वाले देशों में मात्र बीस फीसद छात्री शिक्षा से वंचित हैं, यानी जो आपके उच्च विकास वाले जो भी देश हैं, जैसे आपके यूरोपीय कंट्री हैं, कुछ और भी देश हैं, तो वहां पर मात्र बीस परसेंट छात्र जो हैं प्राइमरी एजुकेशन से वंचित हुए हैं। वहीं निम्न विकास वाले क्षेत्रों में लगभग इनकी संख्या बहुत ज़्यादा है, यानी छियासी फीसद है। आप समझ सकते हैं छोटे बच्चों की शिक्षा का तो और ज़्यादा हमारे भारत में जो है यहाँ कह सकते हैं उन, उनकी शिक्षा शिक्षा पर तो और ज़्यादा प्रभाव पड़ा है, क्योंकि छोटे बच्चों को तो ये भी नहीं जानते हैं फ़ोन कैसे यूज किया जाएगा, व्हाट्सएप से कैसे हमें जो है लाइव क्लास अटेंड करनी है, वो बच्चे जानते ही नहीं है। तो उनकी शिक्षा पर सबसे ज़्यादा यहाँ पर असर पड़ा है, ये बात यहाँ पर बताई गई है, खास करके विकासशील देशों में। छात्र ऐसी स्थिति में शिक्षा से वंचित ना रहें, इसके लिए विश्व की इंटरनेट की व्यवस्था को समानता पर केंद्रित करने की आवश्यकता है। यानी कि यूएन एजेंसी के द्वारा ये बात साफ साफ रूप में कही गई है कि आज सभी देशों की सरकारों को कुछ ऐसे पैकेज लॉन्च करने चाहिए जिससे क्या है छात्रों की शिक्षा बाधित ना हो और उन तक इंटरनेट की पहुंच स्थापित हो पाए।
महामारी का लिंग समानता पर भी गहरा को प्रभाव पड़ेगा, यानी ये बात, ये ये जो, जो है ना लाइन, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। सबसे ज़्यादा इसका जो असर पड़ा है वो महिलाओं पे पड़ा है, यानी घरों में रहने वाली जो महिलाएं हैं उन्हें डोमेस्टिक वायोलेंस, अतिरिक्त कार्यभार, यानी आपने सुना होगा कि लॉकडाउन में सब कुछ बंद था, सब कुछ घर में बैठे थे, आराम कर रहे थे, लेकिन आपकी माँ आराम नहीं कर रही थी, आपकी सिस्टर आराम नहीं कर रही थी, वो बाकायदा किचन में आपकी जो फरमाइश होती नहीं थी कि अब ये बना दीजिए वो बना दीजिए, यही हुआ है। जितने भी आप देखते होंगे मध्यम वर्गीय घरों में यही हुआ है। जो आपकी माताएं बहनें हैं वो एक मिनट के लिए भी लॉकडाउन में उन्होंने रेस्ट नहीं किया है, वो केवल और केवल आपके लिए खाना पकवान बनाने में लगी रही हैं, यानी वो आपने उनका जो समय इसी तरह से यूज किया है, तो कहीं ना कहीं उनके जो मनोमस्तिष्क पर एक गहरा प्रभाव इसका भी पड़ा है। तो यहाँ पर वही बताया गया है कि इसका एक गहरा प्रभाव पड़ेगा, यानी महिलाओं और बालिकाओं की जो आय है, बचत, प्रजनन स्वास्थ्य में कमी, यानी आप समझ सकते हैं गर्मी के दिनों में आप बार बार किसी लेडीज़ से कहें कि आप किचन में काम कीजिए, हमें ये बना के दीजिए, बार बार ये कहें कि ये हमें बना के दीजिए, कि एक सुबह सुबह का जो जो हमारा जो है कह सकते हैं डिमांड खत्म नहीं हो पाई, तब तक शाम को दूसरी डिमांड हमने जारी कर दी, तो आप समझ सकते हैं इनके स्वास्थ्य पर भी यहाँ पर असर पड़ा। इसके अलावा अवैतनिक काम के बोझ बढ़ेंगे। अवैतनिक का मतलब क्या है कि भाई आपकी माँ बहन जो काम करती हैं घर में, आप उन्हें उसके लिए कुछ पे थोड़ी ना करते हैं, कोई धनराशि थोड़ी ना देते हैं। तो ऐसे करके यहाँ पर यह भी देखने को मिला, कुछ घरों में यह भी देखने को मिला कि यहाँ पर डोमेस्टिक वायोलेंस यानी लिंग आधारित हिंसा, इसमें भी वृद्धि हुई, क्योंकि जब मियाँ बीबी कंटिन्यूसली घर में साथ साथ रहेंगे तो ऑब्वियसली बात है झगड़ा तो होना ही होना है। तो यहाँ पर वही भी वो भी देखने को मिला, इसमें भी यहाँ पर वृद्धि देखी गई। तो खास करके महिलाओं पर सबसे ज़्यादा इसका कोई प्रभाव पड़ा। चूँकि विकासशील देश महामारी के सामाजिक और आर्थिक दुष्प्रभावों के समाधान में अपेक्षाकृत कम सक्षम है, ये बात स्पष्ट है, इसलिए विकसित देशों की तुलना में इनके मानव विकास में अधिक गिरावट आने का अनुमान है। और ये बात हकीकत भी है, यानी हम लोग जो एक सौ उनतीस से एक सौ इकतीस पर पहुंचे हैं उसके पीछे सबसे बड़े कारक यही सब हैं। ये सब कारक बहुत ज़्यादा हैं हमारे यहाँ, क्योंकि हम एक विकासशील देश की प्रकृति में आते हैं और विकासशील देश में हम लोग सामाजिक जो आर्थिक दुष्प्रभाव हैं इनको हैंडल नहीं कर पाए, इस वजह से हमारा ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स में स्थान दो स्थान पीछे खिसक गया, यानी एक सौ इकतीसवें स्थान पर हम पहुंच गए। कोविड नाइन्टीन पर जो यूनाइटेड नेशन फ्रेमवर्क है ये क्या कहता है ये भी हम देख लेते हैं। तो यूएन यानी कोविड नाइन्टीन पर जो यूएन फ्रेमवर्क है यानी UN framework for the immediate socio economic response to COVID nineteen crisis, इसके अंतर्गत विश्व में एक नए सामान्य के निर्माण करने के लिए हरित, लिंग समान एवं सुअभिशासन पर केंद्रित लोक नीतियों की अपनाने का यहाँ पर सुझाव दिया गया है। यानी कहने का मतलब क्या है कि जो एक हमें एक सामान्य जीवन लाने के लिए कह सकते हैं जो कि धारणीय विकास के अनुरूप हो, जेंडर इक्वालिटी के अनुरूप हो, तो उस जीवन को स्थापित करने के लिए इसने कुछ चीज़ों को यहाँ पे बताया है। तो यहाँ पर बताया गया है इस महामारी के जटिल संकट का सामना करने के लिए इस फ्रेमवर्क में पांच प्राथमिकताओं को चिन्हित किया गया है। सबसे पहली प्राथमिकता क्या है? चिकित्सा व्यवस्था और सेवाओं की सुरक्षा की जाए। दूसरी बात, सामाजिक प्रतिरक्षा का मजबूतीकरण हो, यानी कि जो सोशल डिफेंस मैकेनिज्म है वो उसका मजबूतीकरण हो आपका।
रोजगार के साधन हो, छोटे मझोले व्यवसाय हों या अनौपचारिक क्षेत्र के कामगार हैं, इनका संरक्षण मिले। सरकार कुछ ऐसी स्कीम चलाए कि विपरीत परिस्थितियों में भी इनको थोड़ी बहुत आर्थिक सहायता मिलती रहे ताकि इनके घर चलते रहें। प्रत्येक के लिए आर्थिक नीतियों का निर्माण हो, यानी गवर्नमेंट हर देश के हर नागरिक के लिए आर्थिक नीतियों का निर्माण करे, बचत योजनाएं चलाए, बीमा वगैरह प्रोवाइड करवाए, यानी भविष्य के जोखिमों से उन्हें बचाए। तो ये सब चीज़ें यहाँ पर होनी चाहिए। इसके अलावा सामाजिक संबद्धता हो, इसके निर्माण के लिए शांति, सुअभिशासन और विश्वास का प्रोत्साहन हो। यानी सामाजिक संबद्धता का मतलब क्या है कि हमारे जो मानवीय संबंध हैं उनमें सुधार आए, एक शांति स्थापित हो समाज में, और जो अच्छा खासा जो है गवर्नेंस के माध्यम से क्या हो कि लोग एक दूसरे में विश्वास करें, सरकार में विश्वास करें, सरकार की जो कार्यनीतियां हैं उनमें विश्वास करें। तो ये चीज़ यहाँ पर इसमें यूएन ने सुझाई है, यूएन फ्रेमवर्क के द्वारा ये सुझाई गई है। लैंगिक मुद्दे यानी जेंडर इश्यू इश्यू पर बात करते हैं हम। तो देखिए लैंगिक मुद्दे को हमने आज यहाँ पर मैंने कवर करने के लिए यहाँ पर डॉक्टर बी आर अंबेडकर यानी बाबा साहेब अंबेडकर का एक कथन भी यहाँ पर ऐड कर लिया है, क्योंकि अक्सर कई बार क्या होता है जो नए नए अभ्यर्थी आते हैं उनके मन में ये बात होती है कि सर संविधान में तो सब कुछ लिखा है, संविधान में तो हमारे लिए कानून बना है, महिलाओं के लिए बना है, लेकिन फिर भी ऐसा क्यों नहीं हो पाता है। तो यहाँ पर बाबा साहेब अंबेडकर का यहाँ पर कथन है कि जब तक आप सामाजिक स्वतंत्रता नहीं हासिल कर लेते, कानून आपको जो भी स्वतंत्रता देता है वो आपको किसी भी काम की नहीं। ये बात बिल्कुल हकीकत है। कानून में कोई चीज़ लिख देने मात्र से वो उसका जो इम्प्लीमेंटेशन नहीं हो जाता है। समाज में भी उसका सुधार होना चाहिए, समाज उसे अपनाने के लिए तैयार होना चाहिए। महिलाओं को सम, महिलाओं की समानता को लेकर तमाम तरह के अधिकार दिए गए, तमाम कानून बनाए गए हैं। क्योंकि समाज हमारे यहाँ ऐसा है, पितृसत्तात्मक समाज रहा है हमारे यहाँ सदियों से, तो पितृसत्तात्मक समाज में क्या है, महिलाओं की जो मनोस्थिति है वो इस हिसाब से गढ़ी जाती है कि वो हमेशा पुरुषों के अधीन रहें या पुरुषों से नीचे रहें। इस हिसाब से महिलाओं को तैयार किया जाता है। यानी कहने का मतलब क्या है, बचपन से उन्हें इस तरह के गुण उनमें विकसित किए जाते हैं लड़कियों में या महिलाओं में कि आपको क्या सहनशील बनना है, कोई बात तो आपको सुन लेना है, जवाब नहीं देना है, इस तरह से रिएक्ट करना है, इस तरह से बिहेव करना है, नहीं पूरी तरह से दबाने का पूरा पूरा यहाँ पर एक कॉन्सेप्ट चला दिया जाता है। तो महिलाएं अपने अधिकारों के बारे में खुलकर बोल ही नहीं पाती हैं। वैसे तो कानून में हमने बहुत सारी उन्हें प्रावधान उनके लिए रख दिए हैं, लेकिन फिर भी महिलाएं जो है आज भी अपने अधिकारों से वंचित हैं। तो भारत के अपने सामाजिक ताने बाने में ही लैंगिक भेदभाव सन्निहित है, ये बात हम जानते हैं। यानी हमारी पितृसत्तात्मक व्यवस्था रही है इस वजह से भी, और कुछ हमारे यहाँ जो हमारे कर्मकांडीय विधि विधान है उनकी वजह से भी हमारे यहाँ ये देखने को मिलता है कि महिलाएं हैं उनकी स्थिति जो है पुरुषों के अधीन मानी गई है। यह ज़्यादातर क्षेत्रों में दिखता है, जैसे शिक्षा को पाने से लेकर सामाजिक आर्थिक अवसरों में हर जगह महिलाएं हमारे यहाँ पिछड़ी हुई हैं। लैंगिक समानता और न्याय के लिए कानून तंत्र पर निर्भरता है, जो कि एक समय तक नहीं बन पाया। यानी कि आज भी हमारे यहाँ हम ये सोचते हैं, कुछ हमारे यहाँ बुद्धिजीवी ये बात कहते हैं कि कानून बना दो, कानून बनाने से बात हो जाएगी, कानून बनाने से महिलाओं को अधिकार मिल जाएंगे। तो उन लोगों के लिए ये डॉक्टर बी आर अंबेडकर का कथन बिल्कुल प्रासंगिक है कि केवल और केवल आपको कानून लागू कर देने से आपको वो चीज़ हासिल नहीं हो जाती है, सामाजिक स्वतंत्रता भी होनी चाहिए, समाज भी तैयार होना चाहिए। भाई मान लीजिए लड़की ने दावा किया अपने पिता की प्रॉपर्टी में, अब पिता ही देना नहीं चाह रहा है प्रॉपर्टी अपनी लड़की को, अब पिता ये कह रहा है नहीं नहीं हम बिल्कुल नहीं देंगे, अपने बेटों को ही केवल देंगे, तो उस स्थिति में लड़की क्या करेगी, अपने पिता से बगावत करेगी, अपने भाइयों से बगावत करेगी? नहीं कर सकती है। तो ये कहीं ना कहीं समाज तैयार नहीं है। तो ऐसी बहुत सारे मुद्दे हैं महिलाओं से जुड़े हुए।
अगर हम भारत में कई स्तरों पर लैंगिक भेदभाव हमें यहाँ पर देखने को मिलता है, यानी हम भारत में कई स्तरों पर लैंगिक भेदभाव पाते हैं। जैसे शुरुआत में आपकी जो कोख, यानी जहाँ पर हमारे गर्भ में बच्चे का विकास होता है, कोख से ही यह शुरू हो जाता है लैंगिक जांच। यानी हम तमाम घरों में ये होता है कि लड़का होगा लड़की होगी, लड़की होगी तो पता नहीं क्या करना है, मतलब प्रताड़ित करते हैं अपनी बहुओं को, प्रताड़ित करते हैं उन माओं को जिनके कोख में कोख में से बच्ची यहाँ जन्म ले लेती हैं, लड़कियाँ जन्म ले लेती हैं। कई बार क्या होता है, इलीगल तरीके से हम कहीं ना कहीं किसी डॉक्टर से जो है साठ गांठ करके जांच करवा लेते हैं, पता चल जाता है कि कोख में गर्भ में हमारी बेटी है, उसकी हम कन्या भ्रूण हत्या करवा देते हैं। यानी कितना हम जघन्य अपराध कर रहे हैं। लेकिन फिर भी यहाँ पर ये सब हो रहा है। सरकार ने इसको रोकने के लिए भी कानून बनाया हुआ है, बारह साल की जेल भी है इसमें। आप अगर इस धारा को पढ़ेंगे तो आप पाएंगे इसमें कन्या भ्रूण हत्या पर किसी को बारह साल तक की जेल की सजा हो सकती है। लेकिन फिर भी सारी गतिविधियाँ होती हैं, सब कुछ होता है, सब कुछ हमारे आप देखते होंगे ग्रामीण परिवेशों में कितना भी सरकार प्रयास कर रही है रोकने का, फिर भी ये सब चीज़ें देखने को कहीं ना कहीं चोरी छिपे आपको मिल ही जाती हैं। वहीं बालिका को पोषण देने के मामले में भी भेदभाव किया जाता है। देखिए, मैंने अक्सर कुछ जगहों पर देखा है, कुछ स्टेट में मेरा खुद का ऑब्जर्वेशन है, जहाँ पर पोषण की बात आती है तो वो लोग कह देते हैं कि लड़की है तो लड़की के ऊपर खर्च ही नहीं करती ना उसे खिलाने पिलाने में। तो आपने देखा वो लड़कियां एकदम सूखी हुई रह जाती हैं, बिल्कुल कुपोषित टाइप रह जाती हैं, उनमें उनके अंदर रक्तहीनता का जो है ना कमी हो जाती है, रक्त की कमी हो जाती है। कई जगहों पर मैंने देखा है कि लोग क्या कर देंगे, अपने घर में कोई लड़का होगा उसको बड़ा दूध वगैरह पिलाएंगे सुबह शाम, लेकिन लड़कियों पर ध्यान ही नहीं देते हैं। तो ऐसा क्यों? यानी ये भी एक सोचने वाली बात है, क्या वो आपका बच्चा नहीं है? क्या आप उससे, आपका उसका उससे लगाव नहीं है? क्या आप इस वजह से उसके साथ भेदभाव कर रहे हैं कि किसी दूसरे घर में चली जाएगी? ये गलत है। मैंने कई जगह पर ये बात देखी भी है। तो भाइयों की तुलना में लड़कियों को स्कूली पढ़ाई से जोड़े रखने के समय और स्कूल के स्तर को लेकर अंतर रहता है, ये बिल्कुल बात सही है। लड़कियां हायर एजुकेशन तक बहुत कम पहुंच पाती हैं। अगर आप आंकड़े उठाकर देखेंगे तो आप पाएंगे बहुत ही कम, और खास करके एस सी एस टी जनजातियों में तो और भी ज़्यादा कम है, यानी आठवीं आठवीं तक पहुंच जाए वो भी बहुत बड़ी बात है। उच्च शिक्षा से वंचित रखा जाना या अपर्याप्त उच्च शिक्षा दिलाना, यानी हायर एजुकेशन तो जा ही नहीं पाती हैं। रोजगार के अवसरों और मेहनताने में भेदभाव, यानी हमारे यहाँ पूरा अनुच्छेद पंद्रह सोलह में पंद्रह में बात ये लिख दी गई है, समान काम के लिए समान वेतन, लेकिन फिर भी नहीं होता है। हम महिलाओं को कमतर ही आंकते हैं, हम ये मानते हैं कि महिलाएं कम काम कर रही हैं और कम वेतन दो, लेकिन हकीकत बात यह है, अगर आप कभी ऑब्जर्व करें, आप उठाकर देखें, महिलाएं पुरुषों की तुलना में डबल काम करती हैं। किसी भी विभाग में आप चले जाइए, महिलाएं पुरुषों की तुलना में डबल काम करती हैं। ये मेरा खुद का ऑब्जर्वेशन है, आप खुद भी आप जाके ऑब्जर्व कर लीजिए और आप ये पाएंगे। लेकिन उन्हें जो मेहनताना है, उन्हें जो वेज है, उनकी उनकी जो सैलरी मिलती है वो पुरुषों की तुलना में कम दी जाती है। इसके अलावा पैतृक संपत्ति में असमान हिस्सेदारी, इससे तो हम पहले डिस्कस कर चुके हैं। महिला की निजता यानी प्राइवेसी और प्राइवेसी ऑफ वुमेन की बात हो रही है। देखिए, महिला की जो निजता है, अब इस पर भी सवाल उठने लगे हैं। यानी जब से महिला सशक्तिकरण का मुद्दा यहाँ पर आपके केंद्र में आया है, महिला सशक्तिकरण को लेकर तमाम जो महिलावादी संगठन है उठकर खड़े हुए हैं, तो महिला की निजता का भी विचार यहाँ पर निकल कर आया है।
हम ये देखते हैं कि जो महिला की निजता यानी प्राइवेसी को लेकर हमारे भारत में शुरुआत में आप देखेंगे कुछ सालों से ऐसी स्थिति बनी है कि अब तो आप देखते रहे हैं सरकार भी सक्रिय है, लेकिन पहले क्या था, आज से दस साल पहले सरकार सक्रिय नहीं थी, तो महिलाओं को कई प्रकार की यहाँ पर उत्पीड़न या कई प्रकार की जो प्रताड़नाएं झेलनी पड़ रही थी। तो बताया गया है यहाँ पर कि भारत में महिलाएं और लड़कियाँ स्वच्छता संबंधी कमियों का पुरुषों की तुलना में गैर समानुपातिक बोझ वहन करती हैं, जिससे उन्हें अपने निजता के मौलिक अधिकार के साथ साथ समझौता करना पड़ता है। देखिए ये बात बिल्कुल सही है। आपने देखा होगा कि घरों में टॉयलेट नहीं होती हैं, घरों में शौचालय नहीं होते हैं, तो महिलाओं को क्या करना पड़ता है, खुले में शौच के लिए जाना पड़ता है, तो उन्हें तमाम तरह की दिक्कतों का सामना करना पड़ता है, मॉलेस्टेशन झेलना पड़ता है, कई बार बलात्कार तक हो जाते हैं, छेड़छाड़ होती है, मारपीट होती है, सब ये सारी घटनाएं होती हैं। तो कहीं ना कहीं महिलाओं की ये निजता निजता का हनन है, यानी मौलिक महिलाओं के मौलिक अधिकार का हनन है। ये बात यहाँ साफ साफ कही गई है। यानी यह खुले में शौच करने के लिए जाने के दौरान जीवन और सुरक्षा की चुनौती है। शौचालय उपयोग के लिए घर से बाहर निकलने की जरूरत को कम करने के लिए क्या करती हैं महिलाएं, खाने की चीज़ों और पीने की उपयोग में कमी कर देती हैं। यानी कई बार क्या होता है, महिलाओं को ये लगता है कि भाई अगर हम ज़्यादा खा लेंगे और हमारे घर में शौचालय नहीं है, मान लीजिए बारिश का सीजन है, हमने कहीं अगर एक रोटी ज़्यादा खा ली तो ऐसा नहीं हो कि कहीं पेट, अगर हमारा पेट में दर्द वगैरह हुआ तो हमें रात को जो शौच वगैरह जाना पड़ा तो हम कहाँ जाएंगे। तो इस डर से भी जो है महिलाएं खाना नहीं खाती हैं। ये भी स्थिति यहाँ पर देखी गई है कि मजाक नहीं है, आपके सामने ये सारा आंकड़ा है। ये प्रदूषित पानी की वजह से जो शिशु जन्म जन्म से संबंधित संक्रमण है ये भी महिलाओं से और बच्चों को हो रहा है और इससे मौतें बढ़ रही हैं। तो यहाँ पर हम अनेक स्वरूपों में देख सकते हैं कि महिला की जो निजता है वो किस तरह से उसका हनन हो रहा है। सबसे बड़ी बात भैया स्वच्छता से जुड़ी हुई है, यानी घर में शौचालय न होना सबसे अहम यहाँ पर केंद्र में मुद्दा है। 2011 की जनगणना में स्वच्छता की व्यापक कमी का उल्लेख किया गया है। देश की आधी से ज़्यादा आबादी खुले में शौच करती है, यानी 2011 की जनगणना ये कहती है कि 2000 जो यहाँ पर हमारी आधी से ज़्यादा आबादी जो है वो खुले में शौच करती है, ये बात हमने देखी है। लेकिन हाल में कुछ आपके जो सुधार आए हैं, आपके जो आ, हर घर में शौचालय का निर्माण जो किया गया है मोदी की सरकार की तरफ से, और ये मैं इसकी इस, इसकी सराहना भी करता हूँ कि गवर्नमेंट ने बहुत अच्छा इनिशिएटिव किया, एक अच्छा यहाँ पर प्रयास किया कि घर घर में शौचालय बनवाए। तो यहाँ वही बताया गया है कि हालिया आंकड़े बताते हैं ग्रामीण घरों के करीब साठ फीसद, यानी पेयजल और स्वच्छता मंत्रालय की रिपोर्ट है, और एनएसएस नेशनल सैंपल सर्वे 2015 की रिपोर्ट के अनुसार 45 परसेंट से बढ़कर नवासी, यानी ग्रामीण जो घर हैं इनके घरों में 60 परसेंट शौचालय हो गए हैं। वहीं जो शहरी घर हैं उनमें नवासी परसेंट घरों में जो है शौचालय की सुविधा है, और ये जनगणना से बेहतर स्थिति दर्शाता है। यानी हम ये मान के चल रहे हैं कि आने वाले समय में जो सरकार सर्व जो आपका जो है स्वच्छता अभियान चला रही है, जिसके तहत शौचालय बनवाए जा रहे हैं, तो उसमें यहाँ पे तेजी देखी गई है। घर घर में शौचालय बन रहे हैं, ग्रामीण क्षेत्रों में लगभग साठ फीसद घरों में शौचालय बन चुके हैं और शहरी क्षेत्रों में लगभग नवासी फीसद घरों में शौचालय बन चुके हैं। आर्थिक सर्वेक्षण दो हज़ार सोलह सत्रह के लिए विशेष रूप से किए गए एक त्वरित अध्ययन में, जिसे वॉस इंस्टीट्यूट एवं संबोधि के द्वारा 2016 में जारी किया गया है, तो इसने कुछ नई जानकारी भी भारत के संबंध में दी है।
भारत के संबंध में दी हुई जानकारी में यह बताया गया है कि बिना शौचालय वाले जो अधिकांश घरों में हमारे यहाँ छिहत्तर फीसद महिलाओं को एक लंबी दूरी तय करनी पड़ती है। यानी जिन घरों में शौचालय नहीं है उन घरों की महिलाओं को फ्रेश होने के लिए एक लंबी दूरी तय करनी पड़ती है, क्योंकि आसपास मान लीजिए घर हैं तो उन्हें कहीं ऐसे स्थान पर जाना पड़ता है शौच के लिए जो घर से काफ़ी दूर है। खुले में शौच जाने के दौरान क्या होता है, तैंतीस परसेंट महिलाओं को निजता या हिंसा संबंधी चिंताओं से जूझना पड़ता है। आपने देखा होगा, अखबार में पढ़ते होंगे डेली की महिलाओं के साथ अभद्र हरकत हुई या फिर महिलाओं के साथ बलात्कार जैसी घटना हुई, जघन्य अपराध हो जाते हैं, हत्या कर दी जाती है, तो ये भी यहाँ पर झेलना पड़ता है, ये इस रिपोर्ट में बताया गया है। इसके अलावा यहाँ पर सबसे बड़ी कमी क्या है, हमारे हिंदुस्तानियों की है। हिंदुस्तानी लोगों की सबसे बड़ी कमी यही है कि वो अपनी आदत, हैबिट बदलना नहीं चाहते हैं। सरकार कितना भी प्रयास कर ले, लेकिन वो कहते नहीं लकीर के फकीर हम रहेंगे, तो वो इसी इसी लायक हैं। यानी तो अध्ययनों से ये भी पता चला है कि घरों के लोग विभिन्न कारकों की वजह से खुले में शौच को प्राथमिकता देते हैं। खास करके मैंने आज भी रूरल एरिया में ये बात देखी है कि आज भी जो बुजुर्ग लोग हैं या फिर जो बुजुर्गों में युवा पीढ़ी भी आ जाती है, वो घर में शौचालय होने के बावजूद भी खुले में शौच करने जाते हैं। आपने देखा होगा कई बार पुलिस वगैरह ने उन्हें पकड़ लिया है खुले में शौच करने को लेकर, तो लोग उसकी आलोचना भी करते हैं कि पुलिस को कोई काम नहीं रह गया, यही काम रह गया, क्या किया जाए। जब सरकार आपको पूरे साधन दे रही है, सरकार आपके घर में शौचालय बनवा रही है, सरकार स्वच्छता की ओर ध्यान, विशेष ध्यान दे रही है, फिर भी आप बार बार हरकतें क्यों कर रहे हैं? यानी लोग बार बार वही एक उलाहना देते हैं कि नहीं खुले में शौच करने से ये होगा कि भाई थोड़ा हम फ्रेश हो जाते हैं, टहल आते हैं इस बहाने से, तो ये घर में फ्रेश होने के बाद भी तो आप टहल सकते हैं बाहर। तो वही है, कुछ लोगों की क्या है कि आज भी वो जड़ता पकड़े हुए हैं, सरकार कितना भी प्रयास कर ले लेकिन वो सुधरने का नाम नहीं ले रहे हैं। और ये स्थिति लगभग भारत के सभी गाँवों की है, यानी आज भी आपको सभी गाँव में ये स्थिति देखने को मिल जाएगी। यानी कुछ लोग ऐसे होते हैं उनके घरों में दो दो चार चार लैट्रिन बनी हुई है, लेकिन फिर भी वो बाहर ही जाएंगे, कितना भी उनसे कह लो वो संभलने वाले नहीं हैं। तो ये भी हमारे यहाँ सबसे बड़ी एक कमी है। ग्रामीण और शहरी घरों में महिलाएं और लड़कियां पुरुषों की तुलना में शौचालय का ज़्यादा उपयोग करती हैं। ये बात यहाँ पे देखी गई है कि जो ग्रामीण हो या शहरी क्षेत्र हो, यहाँ पर महिलाएं और लड़कियां जो है पुरुषों की तुलना में शौचालय का ज़्यादा उपयोग कर रही हैं। यानी पुरुष आज भी उसी लकीर के फ़कीर पर जी रहे हैं। यानी हमने देखिए, हमने कुछ ऐसे ग्रामीणों को देखा है, ये बात ग्रामीणों का यानी ग्रामीणों की बुराई नहीं कर रहा हूँ, ये हकीकत है। कुछ ऐसे ग्रामीणों को देखा है वो ये कहते हैं नहीं घर में स्टोर करने से क्या फ़ायदा, घर में मल का स्टोर करने से क्या फ़ायदा, घर में समृद्धि नहीं आएगी, ये नहीं होगा, वो नहीं होगा, इस तरह की तमाम बातें गिना देते हैं और वो घर के अंदर नहीं करते, घर के अंदर फ्रेश नहीं होते हैं, वो बाहर ही फ्रेश होने जाते हैं। जबकि सरकार बार बार उनसे कह रही है नहीं बाहर फ्रेश होने से ये होता है कि जो बीमारियाँ हैं वो संचरित होती हैं, लेकिन लोग फिर भी नहीं मानते हैं। स्वच्छता सेवाओं तक पहुंच हासिल करने के बाद महिलाएं सकारात्मक व्यवहारगत तरीकों को प्रदर्शित करती हैं। यानी कि ऑब्वियस सी बात है, सकारात्मक व्यवहार क्या है, यानी महिलाओं की निजता की सुरक्षा होगी तो महिलाएं एक अच्छा फील करेंगी, सकारात्मक माहौल रहेगा, महिलाओं को कोई किसी प्रकार का डर भय नहीं होगा, उनके स्वास्थ्य में भी सुधार आएगा। तो ये सब चीज़ें यहाँ पर देखी गई हैं।
इसके अलावा जो आपकी जनसंख्या नीति है इसके कुप्रभाव बताए गए हैं, यानी कि जो आपकी fall out of population policy, इसके बारे में बताया गया है कि ये इसमें दिक्कतें क्या आ रही हैं, क्यों हमारी जनसंख्या नहीं रुक पा रही है और हमारे देश की जनता इसके प्रति क्या अपना रवैया रखती है, वो बात बताई गई है। एक ऐसी जनसंख्या नीति जो जन्म पर नियंत्रण पर ही एकाग्र हो, यानी हमारे यहाँ क्या है, हमारे यहाँ जो जनसंख्या की एक ऐसी नीति चल रही है जो केवल जन्म पर नियंत्रण पर ही एकाग्र हो, इसका नकारात्मक प्रभाव घटते शिशु लिंग अनुपात के रूप में भी सामने आता है। यानी हमारे यहाँ कुछ ऐसे परिवार हैं जहाँ पर आज भी एक से ज़्यादा बच्चे को वरीयता देती हैं, तो उनके मन में ये, ये शंका रहती है कि कहीं अगर लड़का नहीं हुआ लड़की ही हो गई तो बच्ची पैदा नहीं करते हैं वो लोग, तो कहीं ना कहीं इस वजह से हमारा जो लिंगानुपात है, शिशु लिंगानुपात है, उसका जो बैलेंस है वो गड़बड़ा जाता है। तो ये भी एक बहुत बड़ा कारण है। तो इसके अतिरिक्त जो हमारा आर्थिक सर्वेक्षण 2014-15 है, इसमें सरकार ने के लिए निम्नलिखित कार्रवाइयाँ सुझाई गई हैं। इस सर्वेक्षण में कहा गया है कि आप कुछ ऐसे मिशन प्रोत्साहित कीजिए जिनके जरिए जो जनसंख्या नीति है इस पर कुछ सकारात्मक कदम उठाए जा सकें। परिवार नियोजन कार्यक्रम की समीक्षा की जाए, यानी कि जो हम दो हमारे दो वाला जो परिवार नियोजन कार्यक्रम है इसकी फिर से समीक्षा की जाए और इसे इस प्रकार का नया स्वरूप दिया जाए कि इसे महिलाओं के जनन अधिकारों और भारत की आबादी की जरूरतों से जोड़ा जा सके। यानी हम महिलाओं को शिक्षित करें, समझाएं उन्हें दो बच्चों का महत्व क्या है, दो बच्चे अगर आपके दो बच्चे होंगे तो फ्यूचर में आप उनके लिए किस तरह की सुविधाएं कर पाएंगे, कहाँ तक बच्चों को अचीवमेंट दिला पाएंगे, हम उन्हें समझाएं। गुणवत्तापूर्ण सेवाएं हों, यानी जो भी सेवाएं हम उन्हें दे रहे हैं, शिक्षा की हो, स्वास्थ्य सेवाएं, गुणवत्तापूर्ण सेवाएं दे रहे हों। स्थिर परिवार नियोजन क्लिनिक या गुणवत्तापूर्ण अनुश्रवण यानी वही जनसुनवाई वगैरह या पर्यवेक्षण की व्यवस्था हो, समय समय पर हम इनसे मिलते रहें लोगों से। युवाओं की जरूरतों की पूर्ति हो, यौन स्वास्थ्य के लिए अधिक परामर्शदाता हो और जन्म में अंतर रखने के उपायों की पर्याप्त आपूर्ति हो, यानी बच्चों यानी जो भी बच्चे जन्म लेते हैं या जो, जो महिलाएं गर्भाधान करती हैं उन्हें बताया जाए कि कम से कम एक बच्चे से दूसरे बच्चे के बीच की जो समय का अंतराल होना चाहिए तीन साल का होना चाहिए। ये गवर्नमेंट के आंकड़े हैं, गवर्नमेंट ये कहती है, जो भी आपका जो स्वास्थ्य मंत्रालय है वो ये कहता है कि एक बच्चे से दूसरे बच्चे को पैदा करने के दौरान तीन साल का अंतराल होना चाहिए, क्योंकि इतने में माँ को भी थोड़ा अपने बॉडी को हील करने के लिए समय मिल जाता है, माँ को भी अपनी बॉडी को जो थोड़ा फिर से गेन करने में, रीगेन करने में, उसको स्वस्थ बनाने में समय मिल जाता है और बच्चों की भी परवरिश अच्छे से हो जाती है। मान लीजिए लगातार, जैसे मान लीजिए एक साल के बाद दूसरे साल फिर से बच्चा पैदा हो गया तो महिला पर की बॉडी पर एक नकारात्मक असर पड़ता है, क्योंकि महिला की बॉडी में अभी भी पोषक तत्वों का अभाव होता है, तो तब तक वो दूसरा बच्चा भी पैदा करने लग जाती है। तो इस स्थिति में क्या होता है, महिलाओं की मृत्यु भी हो जाती है। तो ये भी बात यहाँ पर बात दोहराई गई है। तो इन कदमों से हम क्या कर सकते हैं, जनसंख्या नीति जो है हमारी पॉपुलेशन जो है पॉलिसी, इसको सकारात्मक रूप से लागू कर सकते हैं। यहाँ पर आपकी अगली हेडिंग है गरीबी का प्राकलन यानी पॉवर्टी एस्टिमेट्स। यहाँ पर साफ साफ जो बात कही गई है वो गरीबी के आकलन की, की कही गई है।
आपने पढ़ा होगा, यानी हमने स्टार्टिंग से ही बात पढ़ते आ रहे हैं, हमारे यहाँ जो पीएसयू की स्थापना हुई थी, जिन्हें हम पब्लिक सेक्टर अंडरटेकन कहते हैं, तो पीएसयू की स्थापना के उपरांत जवाहरलाल नेहरू जी ने इन्हें आधुनिक भारत के मंदिर कहा था, क्योंकि पूरा का पूरा रोजगार सृजन का दायित्व तो पीएसयू के ऊपर डाल दिया गया था। ये माना जा रहा था कि पीएसयू जो है हर क्षेत्र में भरपूर रोजगार का सृजन करेंगे, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। ऊपर इसके मतलब परिणाम, दुष्परिणाम ये निकल कर आया कि पीएसयू पर अतिरिक्त नौकरी का जो बोझ डाल दिया गया था उसकी वजह से पीएसयू घाटे में जाने लगे और एक स्थिति ये आई कि हमें बाद में ये नीति परिवर्तित करनी पड़ी है। तो भारत ने जब से आर्थिक सुधारों की प्रक्रिया शुरुआत की है, आर्थिक सुधारों की प्रक्रिया आपको पता होगा उन्नीस सौ इक्यानवे के आर्थिक सुधार हुए हैं, उसके उपरांत हमने गरीबी उन्मूलन और रोजगार सृजन संबंधी नीतियों में हमने बड़ा परिवर्तन किया है। यानी अब हमने वेतन रोजगार के हटकर हमारा ध्यान अब स्वरोजगार पर आ गया है। यानी अब तो गवर्नमेंट की जो स्कीम है वो आत्मनिर्भर भारत की है कि अपना खुद का रोजगार अपनाओ, खुद आत्मनिर्भर हो जाओ, सरकार पर डिपेंड मत रहो, सरकारी नौकरियों पर डिपेंड मत रहो। गवर्नमेंट ने साफ साफ ये बात अपनी पॉलिसी में कह दी है आत्मनिर्भर भारत अभियान में। ये, ये कुछ गलत भी नहीं है। देखिए ये मेरा मानना ये गलत भी नहीं है, यानी हमें अपने अपने स्तर से भी प्रयास करने चाहिए, बिल्कुल किसी के ऊपर डिपेंड नहीं हो जाना चाहिए। जैसे अमेरिका वगैरह में देखा होगा, अन्य अर्थव्यवस्था में क्या होता है, वहाँ पर लोग सरकार से ज़्यादा खुद से प्रयास करते हैं। लेकिन हमारे यहाँ क्या है, हमारे यहाँ उल्टा है। हमारे यहाँ क्या है, हम लोग शुरुआत से ही, जैसे हम मान लीजिए टेंथ ट्वेल्थ कर पाए, हमारी एक मनोवृत्ति बन गई भाई सरकारी नौकरी से बढ़कर कुछ है ही नहीं, चाहे वो बेशक हमें एक चपरासी की नौकरी मिल जाए, हम सरकारी नौकरी करेंगे केवल, चाहे हमारे अंदर कितनी भी प्रतिभा है, हम इंजीनियर बन सकते हैं, हम किसी फॉरेन कंट्री में जाकर विकास कर सकते हैं, लेकिन हम नहीं, हम केवल एक जड़वत हो जाते हैं, केवल और केवल क्या है सरकारी नौकरी के पीछे ही पीछे अपनी पूरी लाइफ निकाल देते हैं। तो ये भी हमारी एक समस्या है। तो यहाँ पर कहा गया है जिससे कि लाभकारी रोजगार पैदा किए जा सकें और गरीबी स्थायी रूप से मिटाई जा सके। यानी लोग स्वरोजगार अपनाएंगे तो कहीं ना कहीं उनका पूरा परिवार को रोजगार मिलेगा और कहीं ना कहीं गरीबी यहाँ पर अपने आप खत्म हो जाएगी, क्योंकि नौकरी जो होती है घर में से किसी एक या दो व्यक्तियों को मिल पाती है, जबकि यहाँ पर पूरा खुद का रोजगार होगा, खुद का कोई बिजनेस होगा तो पूरा परिवार यहाँ पर रोजगार प्राप्त करेगा। योजना आयोग गरीबी के आकलन के लिए, देखिए योजना आयोग पहले जो भी सर्वे करता था गरीबी आकलन के लिए तो योजना आयोग ही करता था, अब, अब नीति आयोग हो गया है। तो ये राष्ट्रीय नमूना सर्वेक्षण जो है आपका नेशनल सैंपल सर्वे, कार्यालय द्वारा संचालित घरेलू उपभोक्ता खर्चों के बड़े नमूनों सर्वेक्षणों से प्राप्त आंकड़ों का उपयोग करता है, यानी प्रत्येक पांच वर्ष पर इनका उपयोग करता है। यह गरीबी रेखा को परिभाषित करता है आपका, और प्रति व्यक्ति मासिक उपभोग के खर्च के आधार पर इसे जो है यहाँ पे परिभाषित करता है। यानी यह प्रत्येक पाँच वर्ष पर यह गरीबी, देखिए ये, ये वाली लाइन जो है ना वो इसमें आनी थी, यह प्रत्येक पाँच वर्ष पर गरीबी रेखा को परिभाषित करता है और प्रति व्यक्ति मासिक उपभोग खर्च के आधार पर इसे जो है तय करता है कितना इनका कंजम्पशन है। देखिए यहाँ पर जो योजना आयोग अपनी रिपोर्ट जारी करता था, योजना आयोग अपने आंकड़े जारी करता था गरीबी पर, तो वो एक समिति थी, सुरेश डी तेंदुलकर की अध्यक्षता में एक रिपोर्ट तैयार की गई थी, उसके आधार पर, उसकी अनुशंसाओं के आधार पर करता था। तो हाल के आंकड़े एक विशेषज्ञ समूह की अनुशंसाओं के आधार पर, जिसकी अध्यक्षता प्रोफेसर सुरेश डी तेंदुलकर ने की थी और अपनी रिपोर्ट दिसंबर 2009 में दी, तो इसके आधार पर ये आंकड़े तैयार किए जाते हैं।
इस पद्धति के अनुसार साल 2004-5 से लेकर 2011-12 तक गरीबी का आकलन NSSO national sample survey organisation अड़सठवां दौर, इसमें कुछ बताया गया कितना कितना आकलन बताया गया है। बताया गया है कि अब हमारे यहाँ इस इस एनएसएसओ की जो रिपोर्ट है इसके अकॉर्डिंग बताया गया है कि कुल गरीबी हमारे यहाँ सैंतीस दशमलव दो फीसद से कम होकर कितनी हो गई है, इक्कीस दशमलव नौ फीसद हो गई है। ग्रामीण गरीबों की संख्या में भी अब कम कट कमी आई है, यानी अब इकतालीस दशमलव आठ फीसद से घटकर ये संख्या पच्चीस दशमलव सात फीसद हो गई है। शहरी गरीबी जो हमारे यहाँ पच्चीस दशमलव सात फीसद थी, ये घटकर अब कितनी रह गई है, तेरह दशमलव सात फीसद ये हो चुकी है। गरीबी रेखा के मानदंड को लेकर ये सुरेश तेंदुलकर की जो कमेटी है और इसकी अनुशंसाएं हैं, इसके अकॉर्डिंग हम यहाँ पर एक गरीबी रेखा का निर्धारण करते हैं। इस बात को लेकर कई विशेषज्ञों में मतभेद है। कई लोग इस बात की आलोचना भी करते हैं कि ये सटीक पैमाना नहीं है, यानी जो सुरेश तेंदुलकर समिति है, ये सुरेश तेंदुलकर की रिपोर्ट है, इसके अकॉर्डिंग जो सुझाया गया विकल्प है वो सटीक नहीं है। तो गरीबी रेखा के मानदंड को लेकर उठते विवाद और उलझन को देखते हुए साल 2015 के उत्तरार्ध में, लास्ट में, यानी कि नीति आयोग के उपाध्यक्ष हैं अरविंद पनगड़िया, इनकी अगुवाई में भारत सरकार ने एक कार्यबल की यहाँ पे स्थापना की है। तो ये कार्यबल आने वाले वर्षों में ये सुझाएगा कि गरीबी का आकलन हमें कैसे करना है। यहाँ पर फिर से वही हेडिंग रिपीट हो रही है, बहुआयामी निर्धनता। हालांकि बहुआयामी निर्धनता के बारे में हमने एक ओवरव्यू आपको बता चुके हैं कि होती क्या है ये। तो यहाँ पर सीधे सीधे मुद्दे पर आते हैं कि बहुआयामी निर्धनता में हमारे यहाँ स्थिति क्या है वो बताई गई है। देखिए, वैश्विक बहुआयामी निर्धनता सूचकांक 2019 में भारत को विश्व की उन 10 देशों में शामिल किया गया है जहां निर्धनता में कमी की दर, यानी बच्चों को भी शामिल किया गया है, सबसे तेज रही है। यानी हम आपका जो वैश्विक बहुआयामी निर्धनता सूचकांक ये कहता है कि भारत बहुत तेजी से रिकवरी कर रहा है, यानी भारत में गरीबों की संख्या लगातार अब कम हो रही है, बढ़ नहीं रही है, बल्कि लगातार सरकार के प्रयास से कम हो रही है। तो भारत से संबंधित इस रिपोर्ट के प्रमुख अंश बताए गए हैं। बताया गया है कि 2006 से लेकर 2016 के बीच भारत में कुल 27.1 करोड़ लोगों को निर्धनता से बाहर निकालने में सफलता प्राप्त की गई है। यानी ये बात साफ साफ कही गई है कि लगभग 27 करोड़ लोग जो है निर्धनता के दायरे से बाहर निकल कर आए हैं सरकार के प्रयास से। भारत में जो बहुआयामी निर्धनता है, इसमें गुजर बसर करने वाले लोगों की जनसंख्या कितनी है, दो हज़ार पाँच छः में चौंसठ करोड़ थी, अब कितनी रह गई है, अब घटकर ये रह गई छत्तीस दशमलव नौ करोड़, यानी चालीस परसेंट के करीब रह गई है। यानी पूरी आबादी का लगभग बताया गया है सत्ताईस दशमलव तीन नौ परसेंट, यानी अट्ठाईस परसेंट के करीब पूरी आबादी का ये बताई गई है। पहले कितनी थी पूरी आबादी की ये जनसंख्या, यानी लगभग पचपन परसेंट जनसंख्या जो थी वो बिल्कुल मल्टी डायमेंशन वाली जो गरीबी से गुजर रही थी। भारत द्वारा दो हज़ार पाँच छः और पंद्रह सोलह के बीच बहुआयामी निर्धनता से जुड़े विभिन्न क्षेत्रों में काफ़ी सराहनीय प्रदर्शन किया गया है। बताया गया है कुपोषण का स्तर हमारे यहाँ पहले कितना था, तो पाँच छः में चवालीस दशमलव तीन प्रतिशत था, अब घटकर इक्कीस दशमलव दो प्रतिशत हो गया है। बाल मृत्यु दर जो पहले साढ़े चार प्रतिशत थी, अब घटकर दो दशमलव दो प्रतिशत हो गई है। खाना पकाने की ईंधन की कमी वाली जनसंख्या की मात्रा कितनी थी पहले, लगभग तिरपन प्रतिशत थी, अब ये लगभग छब्बीस परसेंट के करीब पहुंच गई है। तो ऐसी बहुत सारी चीज़ें इसने आंकलित करके इस रिपोर्ट में बताई गई हैं।
खास करके ये रिपोर्ट है, रिपोर्ट में यहाँ पर जो बच्चे हैं आपके छोटे बच्चे हैं, क्योंकि बहुआयामी गरीबी में, निर्धनता में बच्चों को भी शामिल किया गया है, तो इसमें बच्चों के बारे में बात बताई गई है, इसके बच्चों के बारे में चिंता दर्शाई गई है। इनके अनुसार ये बात कही गई है कि भारत में छः वयस्कों में से एक बहुआयामी निर्धनता का शिकार है, यानी कि जहाँ पर हमारे जो भी वयस्क बच्चे हैं उनमें से छः में से एक जो है वो निर्धनता का, बहुआयामी निर्धनता का शिकार है। वहीं तीन में से एक बच्चा जो है इस निर्धनता से बिल्कुल ग्रस्त है। यानी कि एक तो वयस्क की बात हो रही, छः में से एक, एक वयस्क तो है ही है, वहीं आपका बच्चों में बात करें तो बच्चों में तीन में से एक बच्चा इसमें शिकार है। यानी भारत के बहुआयामी निर्धनता की स्थिति वाली जनसंख्या का लगभग पचास फीसद भाग बच्चों का है। यानी साफ साफ ये बात दोहराई गई है कि हमारी जो बहुआयामी जनसंख्या है जो निर्धन है उसमें पचास फीसद तो लगभग बच्चे ही बच्चे हैं, और इनमें सबसे कम उम्र के बच्चों की सबसे ज़्यादा संख्या देखने को भी मिल रही है। इन बच्चों की लगभग पचासी परसेंट जनसंख्या आज दक्षिण एशिया और सब सहारा अफ्रीका में, यानी पूरी दुनिया में जो गरीब बच्चों की संख्या हम देख लें जो कि आपके मल्टी डायमेंशन पॉवर्टी को झेल रहे हैं, तो उनकी सबसे ज़्यादा संख्या आपके भारत में और साउथ अफ्रीका में, दक्षिण एशिया में और सब अफ्रीका जो कॉन्टिनेंट है उन देशों में यहाँ पर देखने को मिलेगी, और दोनों जगहों पर लगभग बराबर है। यहाँ पर हमारी अगली हेडिंग है समावेशी विकास को बढ़ावा, प्रमोटिंग इंक्लूसिव ग्रोथ। इसके बारे में बताया गया है, यानी समावेशी विकास को बढ़ावा के बारे में बताया गया है कि भारत के नियोजित विकास का पूरा ध्यान ऐसे कार्यक्रमों एवं नीतियों के सूत्रण पर रहा जिनका लक्ष्य सीमांत एवं निर्धन वर्गों को मुख्यधारा में लाना था। यानी हमने उद्देश्य शुरुआत से यही स्टार्ट किया कि हमारे यहाँ विकास की जो दौड़ है, विकास की दौड़ में कोई व्यक्ति छूट ना जाए, सभी को हम साथ में लेकर चलें। तो हमने यहाँ शुरुआत से ही हमने हमने क्या है, समावेशी विकास वाले कॉन्सेप्ट को अपनाया है। यानी हमारे यहाँ गरीब से गरीब तबके का व्यक्ति वो भी हमारे यहाँ राष्ट्र के योगदान में अपना अपना जो है राष्ट्र के निर्माण में अपना योगदान दे सके। तो लाभ के सम, देखिए यहाँ पर क्या था, दिक्कतें वही थी, सरकार की सामाजिक या आर्थिक समावेशन की तमाम कार्यक्रम लागू किए गए, लेकिन दिक्कत यह थी उस समय कोई हमारे पास सुव्यवस्थित प्रणाली नहीं थी जिससे कि जनता को डायरेक्ट लाभ मिल पाए। तो लाभ के समुचित वितरण के लिए प्रधानमंत्री ने जनधन योजना जो कि अगस्त 2014 में शुरू की गई, और इसी के साथ रुपए कार्ड वाली स्कीम जो थी, और ये भुगतान समाधान के तौर पर लॉन्च की गई थी। उद्देश्य यही था जो भी सरकारी योजनाएं हैं उनका जो भी बेनिफिट होगा वो डायरेक्ट अब जो लाभार्थी के अकाउंट में ट्रांसफर कर दिया जाएगा। खास करके जो प्रधानमंत्री जनधन योजना थी, एक तो एक बीमा कवर योजना थी क्योंकि एक बीमा भी मिल रहा था इसमें। दूसरी बात क्या थी, आपको जो भी वित्तीय पहुंच या वित्तीय समावेशन है उससे भी जुड़ने का लाभ मिल रहा था। ये दोनों योजनाएं जो थी एक दूसरे की पूरक थी। इसमें अनेक उद्देश्यों की पूर्ति हो रही थी, जैसे वित्तीय समावेशन भी हो रहा था, बीमा पहुंच भी हो रही थी और डिजिटलीकरण हो रहा था। डिजिटलीकरण का मतलब क्या है, लोग भी बैंकिंग प्रक्रिया से जुड़ पा रहे थे, लोग भी जान पा रहे थे कि सरकार की कोई योजनाएं हैं, उनका पैसा किस तरह से हमारे खाते में आएगा, किस तरह से हमें उन्हें निकालना है, ये लोग जान पा रहे थे। ये बात यहाँ पे बताई गई है।
हाल के वर्षों में अल्पसंख्यकों के सामाजिक आर्थिक सशक्तिकरण के संदर्भ में अनेक नई योजनाएं यहाँ पे शुरू की गई, यानी खास करके जो माइनॉरिटी कम्युनिटी है इसके लिए भी गवर्नमेंट लगातार प्रयासरत है और माइनॉरिटी कम्युनिटी के विकास के लिए गवर्नमेंट ने कुछ स्कीम्स यहाँ पर लॉन्च की हैं। जैसे बताई गई है, अल्पसंख्यक महिलाओं के नेतृत्व विकास के लिए यहाँ पर एक नई रोशनी योजना जो है ये लॉन्च की गई है। वहीं यहाँ पर और बताया गया है कि जो आपके अल्पसंख्यक समुदायों से संबंधित छात्र हैं तो इन छात्रों के लिए देश से बाहर जाकर पढ़ने के लिए शिक्षा ऋण पर ब्याज अनुदान की जो व्यवस्था की गई है ये पढ़ो परदेश योजना के तहत की गई है। वहीं अल्पसंख्यकों में कौशल विकास के लिए सीखो और इन लर्न एंड अर्न ये भी एक स्कीम लॉन्च की गई है। इसके अलावा U S T T A D जो है आपका, यानी upgrading the skill and training in traditional art crafts for development, ये यानी जिसे U S T T A D के नाम से जानते हैं, यानी विकास के लिए पारंपरिक कला शिल्प में कौशल सुधार और प्रशिक्षण की एक और एक नई मंजिल के नाम से स्कीम भी लॉन्च की गई है। आर्थिक सर्वेक्षण 2017-18 के अनुसार सरकार को समावेशी विकास को प्रोत्साहित करने से जुड़े कार्यक्रमों के कार्यान्वयन के लिए इस बात पर भी यहाँ पर ध्यान देने की जरूरत यह है कि नागरिकों तक जो भी कार्यक्रम है उनकी आपूर्ति सुनिश्चित हो सके। यानी तमाम ऐसी योजनाएं होती हैं जिनका लाभ जो है नागरिकों को नहीं मिल पाता है, जिनके बारे में नागरिकों को पता ही नहीं चल पाता है। तो जरूरी यह है कि सबसे पहली बात यह है कि जो भी योजनाएं आएँ उन योजनाओं तक नागरिकों की पहुंच स्थापित हो पाए। तो ये बात भी यहाँ पर आपके आर्थिक सर्वेक्षण 2017-18 में स्पष्ट रूप से कही गई है। इसके अलावा एक स्कीम और लॉन्च हुई है, इसका नाम है सुगम्य भारत अभियान, यानी एक्सेसिबल इंडिया कैंपेन। ये खास करके जो दिव्यांगजन होते हैं उनके लिए लॉन्च की गई है। तो भारत में अगर दिव्यांग व्यक्तियों की संख्या देखें तो दिव्यांग व्यक्तियों की संख्या पूरी आबादी का लगभग दो दशमलव दो फीसद है। जनगणना का 2011 की जनगणना के आंकड़े हैं, ये बताते हैं। ये बात यहाँ पे स्पष्ट रूप से कही गई है, यानी संयुक्त राष्ट्र के सम्मेलन में ये बात कही गई है, यह अत्यंत आवश्यक है कि इनके लिए सभी मानव अधिकारों और मौलिक आज़ादी एवं उनके आत्मसम्मान को सुनिश्चित किया जाए। यानी कि उन्हें भी अपने आत्मसम्मान गरिमा के साथ जीने का अधिकार है। उन्हें पहले जैसे तमाम आपने देखा होगा तमाम समाजों में उन्हें ईश्वरीय कोप माना जाता है या फिर ये माना जाता है बुरे कर्मों का फल है। यानी इस इस जन्म में कोई व्यक्ति अगर विकलांग है, दिव्यांग है तो ये माना जाता है कि भाई पिछले जन्म में कुछ इसने अपराध किए होंगे तभी भगवान ने इसका जो है एक पैर इस तरह से छोड़ दिया, एक शरीर का ये हिस्सा इस तरह का कर दिया, ये लोग सोचते हैं। तो ये लोगों को बताना है कि वो एक अभिशाप नहीं है, जो व्यक्ति इस तरह का है वो अभिशाप नहीं है, उसके अंदर भी बहुत सारी नैसर्गिक प्रतिभाएँ हैं। हमने ये बात देखी भी है, जैसे आपने देखा होगा, एक नाम सुना होगा आपने, अब मैं स्टोरी यहाँ साझा कर देता हूँ, इरा सिंघल। यहाँ पर नाम है एक लड़की का इरा सिंघल, जो कि अभी ias ऑफिसर है। आप सर्च करना इनके बारे में यूट्यूब पर। देखिए इन्होंने जो अपना DAF फॉर्म होता है, डिटेल्ड एप्लीकेशन फॉर्म जिसे हम बोलते हैं, यूपीएससी का जो एग्जाम आप क्रैक करने के बाद, प्रीलिम्स क्रैक करने के बाद भरा जाता है, तो जो DAF भरा था तो उसमें दिव्यांगता वाला जो ऑप्शन था वो उन्होंने टिक नहीं किया था। और जब ये मेंस क्वालिफाई करके जब ये इंटरव्यू में गई हैं और इंटरव्यू में वहाँ पर इंटरव्यूअर के सामने पूरा डेटा होता है, बायोडेटा यानी पूरा पूरा डेटा होता है, आपने जो फॉर्म भरा है वो फॉर्म का पूरा प्रारूप आ जाता है कि आपकी क्या क्या हॉबी है, क्या क्या आपने करना चाहते हैं आगे। तो उसमें उन्होंने देखा कि यहाँ पर इस लड़की ने, क्योंकि ये एक दिव्यांग लड़की है, और इस लड़की ने जो है अपना जो विकलांगता वाला जो भी है वो ऑप्शन टिक नहीं किया है। तो वहाँ पर इंटरव्यूअर ने अचानक से पूछा इस लड़की से, इस मतलब कैंडिडेट से पूछा, क्या आप इसलिए जो अपना दिव्यांगता वाला जो ऑप्शन था वो टिक करना भूल गई थी? तो लड़की ने बहुत अच्छा जवाब दिया। उस अभ्यर्थी का जो जवाब था वो जवाब सुनकर पूरा पैनल गदगद हो गया और उसी बात पर उसका सिलेक्शन हो गया। वो जवाब ये था कि सर जो दिव्यांग दिव्यांगता है यानी जो विकलांगता है वो मेरे पैरों में है, मेरे दिमाग में नहीं। यानी उस लड़की ने सीधी सीधी लाइन में एक आंसर यही दिया कि जो हमारी विकलांगता है वो केवल मेरे पैरों में है, मेरे दिमाग में नहीं, मेरा दिमाग तो बिल्कुल ठीक है। तो उसी बात से खुश होकर उसका जो है इंटरव्यू एकदम सक्सेसफुल रहा और वो आज चयनित भी हो चुकी है। आप उसके बारे में पढ़ना, आप जाके यूट्यूब पे सर्च करना, देखिए ऐसी कुछ पर्सनैलिटी होती हैं उनको हमें सुनना चाहिए, देखना चाहिए कि हाँ भाई ये ऐसे भी लोग हैं समाज में संघर्ष करते हुए जिन्होंने अपने जीवन को साकार बनाया है। नहीं, दिव्यांग होते हुए उस लड़की ने इतना बड़ा पद हासिल किया। ऐसी ही एक लड़की और है प्रांजल पाटिल, जो कि देश की पहली महिला जो है वो पहली जो है नेत्रहीन महिला आई I S हैं। आपने देखा होगा प्रांजल पाटिल के बारे में सुना होगा। तो अभी ये पोस्टेड केरला में है, केरला या तमिलनाडु में पोस्टेड नहीं शायद, इतना मुझे कंफर्म नहीं, शायद केरला में है पोस्टेड ये। तो इनके बारे में भी पढ़ना आप। यानी प्रांजल पाटिल हमारे देश की पहली नेत्रहीन महिला जो है ias हैं, यानी उनकी भी एक जिद थी कि हमें ias बनना है तो बनना है। तो ये कुछ आपकी ऐसे पर्सनैलिटी हैं जिनका जिक्र समय समय पे आ जाता है तो मैं कर देता हूँ, इनके बारे में पढ़ा कीजिए, इनसे प्रेरणा लिया कीजिए। तो यहाँ पर इस दिशा में दिव्यांग व्यक्तियों के सशक्तिकरण के विभाग DEPWD यानी division of person with disabilities, इसने दिव्यांग व्यक्तियों की सर्वसुलभता के लिए एक देशव्यापी कार्यक्रम शुरू किया जिसका नाम सुगम्य भारत अभियान था। और इसके अंतर्गत त्रिस्तरीय कार्यक्रम शुरू किए गए, जैसे माहौल निर्मित करना, यानी जो भी दिव्यांग व्यक्ति हैं उनके लिए क्या करना, पूरा एक प्लेटफॉर्म तैयार करना, सार्वजनिक परिवहन के साधनों में उनको जोड़ना, आईसीटी यानी जो सूचना यानी सूचना और संचार प्रौद्योगिकी है, ठीक है, यानी इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी जो है इससे इन्हें जोड़ना है। सरकार ने इस अभियान के हिस्से के तौर पर यहाँ पर एक समावेशी और सुगमता सूचकांक की शुरुआत की, यानी कि ये जो आपका सुगम भारत अभियान है इसी के तहत भारत ने समावेशी और सुगमता सूचकांक भी एक जारी किया। और यह जो सूचकांक है ये सूचकांक उद्योगों और कॉरपोरेट जगत को दिव्यांग व्यक्तियों की कार्यस्थलों तक पहुंच आसान बनाने के लिए उनके स्वैच्छिक मूल्यांकन की तैयारी के अभियान में हिस्सेदारी में मददगार होगा। देखिए अक्सर ये देखा जाता है जो भी आपकी कॉरपोरेट बिल्डिंग वगैरह हैं, जो भी आपकी व्यावसायिक बिल्डिंग वगैरह होती हैं, वहाँ पर दिव्यांगजनों के लिए अलग से व्यवस्था नहीं की जाती है। जबकि गवर्नमेंट अब ये प्रयास कर रही है, आपने देखा भी होगा जितने भी रेलवे स्टेशन है वहाँ पर दिव्यांगजनों के लिए अलग से सीढ़ियाँ बनाई गई हैं। जितने भी आपके जो भी आप राष्ट्रीय स्तर के जो भी ASI के द्वारा यानी आर्टि जो आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के द्वारा संरक्षित इमारतें हैं, वहाँ पर भी इन लोगों के भ्रमण के लिए, दिव्यांगजनों के भ्रमण के लिए रैंप वाली यानी, यानी कि वही ढलावट वाली सीढ़ियाँ तैयार की गई हैं ताकि आसानी से चढ़ उतर सकें। तो सरकार हर जगह प्रयास कर रही है ताकि दिव्यांगजनों को भी ये ना लगे कि हमारे लिए असमानता का भेदभाव हो रहा है। बसों में भी इनके लिए सीट जो रिजर्व की गई है। तो ये सब बताया गया है कि ऐसे ही प्रयास जो है गवर्नमेंट ये भी अपेक्षा कर रही है कि इनको बढ़ावा देने के लिए जो भी निजी संस्थान है, जो भी प्राइवेट संस्थान है, वो इस तरह के प्रयास करें ताकि ये लोग भी उनसे जुड़ पाएँ, उनमें रोजगार हासिल कर पाएँ।
सरकार ने दिव्यांगों के अधिकारों और पात्रता की संरक्षा पर मजबूती के उद्देश्य से दिव्यांगों का अधिकार अधिनियम 2016 ये लागू किया है और इसमें सरकारी नियुक्तियों में तीन फीसद से चार फीसद तक आरक्षण बनाने का प्रावधान भी शामिल है। यानी माना जा रहा है आने वाले समय में दिव्यांगजनों का आरक्षण तीन से चार फीसदी और बढ़ जाएगा, ये बात यहाँ पर बताई गई है। अब देखिए यहाँ पर सशक्तिकरण में आपका जो है, आपका जो समावेशी विकास को बढ़ावा देने में आपका एक कदम और उठाया गया। ये कदम था आपका पंचायती राज संस्थाओं को मजबूत बनाना। आप लोग ये बात जानते होंगे जब हमारा देश आज़ाद हुआ था तो उस समय संविधान में पंचायती राज व्यवस्थाओं के बारे में, पंचायती राज के प्रावधान के बारे में कोई संवैधानिक उपबंध नहीं थे, केवल बात जनरली कह दी गई थी। और जनरली बात कहने की वजह से क्या था, कई राज्यों ने इसे अपनाया, कई राज्यों ने इसे नहीं अपनाया, यानी इसका एक एक रूप फॉलो नहीं किया गया। तो बाद में तिहत्तरवां और चौहत्तरवां संविधान संशोधन हुआ है। ऐसे करके भारत में विकेंद्रीकृत शासन योजना, शासन और योजना और विकास के क्षेत्र में महिलाओं और वंचित समूहों के लिए अवसर सृजित करने के साथ साथ सरकारी व्यवस्था के तीसरे स्तर के पंचायत निकायों को उचित शक्ति और अधिकार प्रदान किए गए। देखिए जो आपकी पंचायती राज इंस्टीट्यूशन है इनके बारे में आपने पॉलिटी में बहुत अच्छे से पढ़ चुके हैं। यहाँ पर केवल और केवल हम जो मूल कॉन्सेप्ट है वो कवर करेंगे कि इनकी स्थापना से क्या हुआ है, हमारे जो स्थानीय क्षेत्र हैं या जन जो आपके जो भी क्षेत्र हैं, यानी ग्राम ग्राम सभा स्तर पर जो भी क्षेत्र हैं आपके, वो लोग भी लोकतंत्र से जुड़ पाए हैं, वो भी विकेंद्रीकृत शासन का अनुभव ले पाए हैं, वो भी अपनी जो भी उनकी डिमांड है, जो भी उनका जो कह सकते हैं समस्याएं हैं, उनको सुलझाने के लिए इनसे जुड़ जुड़कर जो है उन समस्याओं को समस्याओं का निदान कर पाए हैं। तो ये बात यहाँ पर कही गई है। एक अन्य पंचायती अधिनियम बनाया गया उन्नीस सौ छियानवे का अनुसूचित क्षेत्रों के लिए, तो इनके माध्यम से विकेंद्रीकृत लोकतंत्र का विस्तार पांचवीं अनुसूची में उल्लिखित क्षेत्रों तक किया गया। यानी खास करके कुछ जनजातीय इलाके हैं जहां पर विशेष डिमांड की गई थी, तो वहां पर थोड़ा इसका स्वरूप जो है परिवर्तित कर दिया गया है और जनजातीय लोगों को उस क्षेत्र में उनसे जुड़े वन संपदा वाले अधिकार ज़्यादा दिए गए हैं। तो ये बात यहाँ पर इस वाले अधिनियम में क्लियर हो गई है। इन केंद्रीय अधिनियमों को राज्य सरकारों के विवेक विवेकाधिकार पर छोड़ दिया गया है। यानी कहने का मतलब क्या है, जो पंचायती राज वाली व्यवस्था है ये राज्य सरकार के अधीन आती है, राज्य सरकार जैसे चाहे वैसे इनका निगमन कर सकती है, लेकिन करना ही पड़ेगा। इन अधिनियमों को अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस जी, दो सौ तैंतालीस डब्ल्यू आज्ञप्ति यानी डिक्री ये करते हैं कि राज्य के विधानमंडल कानून बनाकर पंचायतों, नगर पालिकाओं को ऐसे अधिकार और शक्तियां प्रदान कर सकते हैं। यानी कि जो अधिकार या शक्तियां जो उनके घटाने या बढ़ाने की बात है, तो ये राज्य के विधानमंडल इनके ऊपर कानून बनाकर उनके अधिकार घटा या बढ़ा सकते हैं। ये बात यहाँ आप जानते होंगे। चौहत्तर में संविधान संशोधन अधिनियम के अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस जेड डी के तहत प्रत्येक जिले में राज्य सरकार द्वारा जिला योजना समितियां यानी कि जो अब बनाई गई हैं इनका उपबंध किया गया है। और ये समितियों से इनसे आशा ये की जाती है कि ये जिले में पंचायतों और नगर पालिकाओं द्वारा तैयार योजनाओं का समीकरण करेंगी और समग्र रूप से जिले के प्रारूप विकास योजनाओं को तैयार करेंगी। देखिए यहाँ पर पंचायती राज संस्थाओं को बनाने का उद्देश्य यही था कि विकास की प्रक्रिया में जो आपके ग्राम स्तर के लोग हैं यानी ग्रामीण हमारे परिवेश है उसको भी जोड़ना, इस वजह से पंचायती राज संस्थाओं को यहाँ पर संवैधानिक मान्यता प्रदान की गई।
तो इसी के साथ हमारा ये वीडियो यहाँ पर कंप्लीट हो जाता है। आई होप आपको ये लेक्चर पसंद आया होगा। आप लोग इस वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें। और मैं आपसे बार बार लगातार ये बात कहते कहते जा रहा हूँ कि अब बिल्कुल हमारा समाप्ति की ओर है, यानी हमारा बिल्कुल समापन की ओर है ये आपकी पुस्तक। तो आई होप ये तीन से चार दिन में किताब आपकी खत्म हो जाएगी, उसके बाद हम नया नया सब्जेक्ट उठा लेंगे। तो आप लोग बने रहिए, वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलिए। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही। Thanks for watching. जय हिंद।